गुड मॉर्निंग। अब आज जो रिवीजन होगा वो किस मैटर पे होने वाला है, वो होने वाला टॉपिक का नाम क्या है? टॉपिक का नाम है Interest Rate Risk Management। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। Interest Rate Risk Management old syllabus में सर ये कहाँ मिलेगा चैप्टर? ये है ओल्ड सिलेबस में Indian capital market. Indian capital market जो चैप्टर है उसमें से काफ़ी कुछ questions, uh, Interest Rate Risk Management के, इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव बोल सकते हो आप। और न्यू सिलेबस में तो एक चैप्टर है ही है। करना क्या रिवीजन में, रिवीजन वैसे ही चलेगा जैसे हमारा डेरिवेटिव का रिवीजन चला था, थोड़ा सा फास्ट चलेगा, फास्ट थोड़ा सा क्या बहुत ज़्यादा फास्ट। लेकिन डिटेल में अगर समझना होगा, जैसे बहुत सारा वीडियो मेरा डला हुआ है सर, तो अगर आपको डिटेल में समझना है तो मैं फिर से अगर वीडियो देख रहे हो, वीडियो देखने में थोड़ा सा डाउट्स आ रहा है कि यार सर ये क्या है एक्चुअल में, ये क्वेश्चन क्या है या फिर ये कॉन्सेप्ट क्या है, तो तुरंत नीचे जाना डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक ज़रूर मिलेगा अगर चैनल में वीडियो डला हुआ हो तो, और नहीं डला है तो सर कमेंट्स कर दीजिएगा, मैं अपलोड कर दूँगा। ठीक है जी। चलें Interest Rate Risk Management पर, और Interest Rate Risk Management को टोटल मिलाकर हमने चार पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। एक तो सर हम लोगों को पढ़ना है फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट, इसमें थोड़ा सा ज़्यादा टाइम चला है, FRA, forward rate agreement, FRA पढ़ना है। दूसरा इंटरेस्ट रेट फ्यूचर पढ़ना है, हालाँकि इसका एक ही क्वेश्चन है प्रैक्टिस मैनुअल में भी, पर वो क्वेश्चन मैंने ले लिया, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर। इसके बाद फाइनेंशियल स्वैप पढ़ना, फाइनेंशियल स्वैप, और उसके बाद कैप, कॉलर एंड फ्लोर। इसके बाद स्वैप प्राइसिंग एंड वैल्यूएशन वगैरह है, तो अब वो सिलेबस में है नहीं है, तो इरेलीवेंट चीज़ें मैं ना ही पढ़ाऊँ तो ज़्यादा अच्छा। और भी बहुत सारी चीज़ें मैं पढ़ा सकता हूँ, two party swap, swap quotation, बहुत कुछ मैंने क्लास में करवा रखा है, पर सर वो एक्स्ट्रा है और हमें रिवीजन में एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना है, हमें वही पढ़ना है जो हमारे काम का है, जो आ सकता है। और सर भगवान ना करे कुछ दूसरा आ गया तो बेटे पहले भी तो कुछ ना कुछ पढ़ाई किया होगा, कुछ नए क्वेश्चन बनाए होंगे। आप अगर ये सोच रहे हो कि सिर्फ रिवीजन क्लास से हम पास हो जाएँगे तो ऐसा नहीं है, आपकी पहले की पढ़ाई ही काम आएगी। रिवीजन सिर्फ हेल्प कर रहा है आपको याद दिलाने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, कहाँ से स्टार्ट करेंगे? Forward rate agreement. अब मेरी बात बिल्कुल ध्यान से समझना, बिल्कुल ध्यान से।
मान लो एक पर्सन है राम, ठीक है, याद दिलाऊंगा, थोड़ा स्पीड से चलूंगा, टेंशन मत लो। आपको अभी ऐसा लग रहा होगा सर फिर आ गया राम, मतलब अभी तो हम फिर लंबा खींच जाएंगे, नहीं खींचूंगा बेटे लंबा राम। इस भाई साहब को पैसों की ज़रूरत है, पैसे चाहिए, पैसे। पर सुनो ना बेटे, पैसे अभी नहीं चाहिए, मेरी बात समझने की कोशिश, इसको, इसका ये सोचना यार मुझे पैसे चाहिए और मुझे पैसे अभी नहीं चाहिए, मुझे लोन चाहिए और लोन की रिक्वायरमेंट आज नहीं है। अगर आज है तो मैं आज बैंक से जाके उधार ले सकता हूँ, और उधार मान लो आज रेट कितना चल रहा है, दस परसेंट के हिसाब से उधार ले सकता हूँ, टेन परसेंट के हिसाब से। पर मुझे आज नहीं चाहिए, मुझे लोन कब चाहिए, मुझे चाहिए आज से तीन महीने बाद। और कितने पीरियड के लिए चाहिए, मुझे छः महीने के लिए चाहिए। फिर से बोल रहा हूँ, आज से तीन महीने बाद, कितने समय के लिए, छः महीने के लिए। अच्छा सर लिखकर, यह है आज, आज से कितने, तीन महीने बाद, कितने मंथ के लिए, सिक्स मंथ के लिए। इस पीरियड के लिए लोन चाहिए, सिक्स मंथ्स के लिए, ठीक। तो ठीक है ना, दिक्कत क्या है, उधार कब लूं, आज लूं कि तीन महीने बाद? सर तीन महीने बाद उधार लीजिए ना, दिक्कत क्या है, दिक्कत कुछ नहीं है बेटे, तीन महीने बाद मैं उधार लेने को तैयार हूं, पर तीन महीने बाद मुझे नो डाउट लोन तो मिल जाएगा, पर अगर दस परसेंट रेट नहीं रहा, दस परसेंट से ज़्यादा बढ़ गया तो फिर तो दिक्कत में पड़ जाऊंगा। अब मैं बैंक के पास जाता हूं और बैंक से बोलता हूं, बैंक बैंक प्लीज आप बताओ ना तीन महीने बाद। बोले तीन महीने बाद, तीन महीने बाद आना तो ही पता लगेगा। अभी रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट चल रहा है, तीन महीने बाद बढ़ भी सकता है। फ्लोटिंग रेट नाम सुना, लाइबोर, माइबोर, कुछ बेस रेट प्लस होता है फ्लोटिंग रेट, जो तीन तीन महीने का भी होता है, छः छः महीने का भी होता है, रीसेट पीरियड उसका। फ्लोटिंग रेट समझ लो, फ्लोटिंग रेट। ओके सर, तो इस तरह से काम होता है। ओहो, अब दिक्कत की बात है कि अब मैं परेशान हूँ, मैं परेशान हूँ। सर अभी लोन ले लो बेटे, अभी लेकर क्या करूँ, मुझे तीन, कि अब कोई मुझे ये बता दे कि तीन महीने बाद कितने परसेंट पे लोन दोगे। ऐसा भी हो सकता है पंद्रह परसेंट मिल, ऐसा भी हो सकता है ट्वेंटी, हालांकि इतना बहुत ज़्यादा नहीं होता है। तो अब मैं क्या करूँ, समझ में नहीं आ रहा। मैं बैंक वाले के पास जाता हूँ तो बैंक वाला भगा देता है। तो अब क्या किया जाए, तो अब मैं, मुझे एक बैंक मिला, बैंक ही है ये, पर इस बैंक का नाम क्या है, इस बैंक का नाम है F R A bank, F R A bank. और आ, सर आप कौन सी वाली बैंक से उधार लेने का सोच रहे थे? बेटे मैं इस बैंक से उधार ले रहा था, मुझे तो एक्चुअल में इस बैंक से उधार लेना, एफ आर ए बैंक से कोई लेना देना नहीं, इस बैंक से उधार लेना है, इस वाली बैंक से। तो मुझे इससे, मैं एफ आर ए बैंक के पास गया, मैंने कहा एफ आर ए बैंक नाम बहुत सुना है आपका, ये बताओ मुझे उधार चाहिए, इस बैंक से उधार चाहिए तीन महीने बाद, और इस बैंक से उधार चाहिए। अब दिक्कत ये है कि रेट अभी कितना चल रहा है, दस परसेंट। मैंने कहा कि मुझे, मैं परेशान ये हूँ कहीं रेट पंद्रह परसेंट हो गया तो क्या करूँगा। अब सुनो बेटे, एफ आर ए बैंक बोलती है सुनो टेंशन मत लो, आप एक काम करो, हमारे साथ एक कॉन्ट्रैक्ट कर लो। कॉन्ट्रैक्ट किस किस के बीच में, एफ आर ए बैंक और राम के बीच में, सॉरी एफ आर ए बैंक और राम के बीच में कॉन्ट्रैक्ट होगा। और एफ आर ए बैंक के लिए ठीक है ग्यारह परसेंट ले लो, ग्यारह परसेंट। एफ आर ए बैंक बोल रही है कि साहब आप चिंता मत कीजिए, ये दस परसेंट तो भाई अभी का चीज़ तो भूल ही जाइए, अभी क्या रेट चल रहा है इससे मतलब मत रखो। हाँ बोले हम आपको बता रहे हैं। अब क्या बता रहे? बोले तीन महीने बाद जाना, किसके पास जाना, इस बैंक के पास, और उधार मांगना। और मैंने कहा मान लो ये बैंक मुझे पंद्रह परसेंट के हिसाब से उधार देगी तो फिर उस समय रेट आज से तीन माह बाद रेट पंद्रह परसेंट हो गया तो क्या करूंगा। तो ये एफ आर ए बैंक बोले ठीक है ना, दिक्कत क्या है। बोले ये जो है ना ग्यारह परसेंट से अगर ऊपर होगा, ग्यारह परसेंट से ऊपर होगा तो हम आपको जो भी डिफरेंस है वो दे देंगे, चिंता मत करो। It means आप नो डाउट इनको पंद्रह परसेंट ही देना, पंद्रह परसेंट के हिसाब से उधार लेना पंद्रह परसेंट, लेकिन हम आपको डिफरेंस कितना दे देंगे, चार परसेंट हम आपको दे देंगे। कॉन्ट्रैक्ट करने का बड़ा फायदा हो गया यार, मेरा तो टेंशन ही खत्म, मुझे ग्यारह परसेंट के हिसाब से ही पैसा देना, मेरा टेंशन खत्म हो गया। मैंने कहा हाँ बैंक हो जाने दो अब जितना भी रेट हो रहा है, बीस परसेंट पच्चीस परसेंट जो भी डिफरेंस होगा, जो ग्यारह परसेंट से ऊपर होगा वो मुझे किससे मिल जाएगा, मुझे तो एफ आर ए बैंक से मिल जाएगा। अच्छा हमने कहा बैंक अगर रेट बीस परसेंट हुआ तो, तो बोले तो भी चिंता की बात नहीं है, डिफरेंस कितना है, ग्यारह से ऊपर कितना हो गया नाइन, तो बोले नाइन परसेंट आप हमसे ले लेना, बात खत्म। खुश राम बोलता खुश, कोई दिक्कत की बात नहीं। क्या मैंने हेज कर लिया? यस हेज कर लिया। मैंने कौन सा कॉन्ट्रैक्ट किया? मैंने किया फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, इसको बोला जाता है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। किस पे किया? Forward contract on rate of interest पे। ओके सर, ये बात थोड़ी थोड़ी हमारे समझ में आ गई। सर एक बात और, एक बात और, अगर ये मान लो आठ परसेंट हुआ तो आज से तीन महीने बाद तो मेरी खुशी का ठिकाना नहीं, मेरा राम मेरी खुशी का ठिकाना नहीं। मैंने कहा यार आठ ही परसेंट में मिल गया, हुआ मजा आ गया। एफ आर ए बैंक बोले नहीं नहीं नहीं, आठ परसेंट तो में मिल गया, ओके आप इस बैंक को आठ परसेंट दोगे, आप इस बैंक को आठ परसेंट दोगे, लेकिन डिफरेंस क्योंकि आपको तो सस्ते में मिल गया, तो आठ और ग्यारह के बीच का डिफरेंस कितना, तीन परसेंट। अब की बार, अब की बार राम किसको देगा, एफ आर ए बैंक को। मेरी बात समझने की कोशिश करना। सर ये तो बैटिंग टाइप का हो गया। हाँ भाई मैं यही तो कहना चाहता हूँ, इसने बैटिंग किया है क्या कि ग्यारह से परसेंट से ऊपर जाएगा, किसके साथ शर्त लगा रहा है? FRA bank. अगर 11% से ऊपर गया, 11% से ऊपर गया तो कौन किसको देगा? FRA bank राम को देगी। और अगर 11% से नीचे आया तो राम FRA bank को देगा। This is forward contract. Sir इसमें कुछ फीस वगैरह, कुछ प्रीमियम वगैरह कुछ नहीं होता, इसमें कुछ फीस कोई प्रीमियम नहीं, forward contract over the counter होता है। ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आई। लेकिन अच्छा, और एक बात समझा देता हूँ, कभी-कभी इस तरह भी होता है। ये मैंने एक सिचुएशन समझाई है, अब सुनोगे ये समझ, तो मैंने कहा ना एफ आर में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा FRA में। ओके सर, ये लो फिर से राम, ये हो गया 0, ये हो गया 3, यहाँ से कितना मंथ? 6 मंथ। फिर से कौन सी बैंक? FRA bank. अब सुनना बेटे, सुना, अब की मार राम को उधार नहीं लेना है, राम को इन्वेस्ट करना है। कौन सी बैंक में? इसी बैंक में इन्वेस्ट करना है, एक बैंक में इन्वेस्ट करना है, इस बैंक में। कब इन्वेस्ट करना? आज पैसे इन्वेस्ट करना कि नहीं, आज डिपॉजिट नहीं करना, आज से 3 महीने बाद। तो भाई आज क्या रेट चल रहा है? आज रेट चल रहा है 10%। तो मैं बैंक के पास गया, इस बैंक के पास, मैंने कहा बैंक बैंक मैं 3 महीने बाद जब जमा करने आऊँगा तो 10% भी मुझे मिलेगा ना? बोले नहीं, 3 महीने बाद का रेट। मैंने कहा 3 महीने बाद रेट अगर कम हो गया तो फिर टेंशन, अगर कम हो गया तो बोले फिर कम मिलेगा आपको इंटरेस्ट। मैं फिर परेशान, क्या करूं? फिर से वही FRA bank आ गया और ये बोलता है सुनो टेंशन वाली बात नहीं, चलो 10% पे बात हो गई, और राम को विश्वास दिला रहा आपको 10% मिलेगा ही मिलेगा। बोले अगर मान लो यहाँ 8% हो गया तो मान लो 3 महीने बाद कितना हो गया 8%, तो बोले 8 जमा करके 8% तो आप इनसे ले लेना, 2% हमसे ले लेना, खुश। बोले वाह। और बोले अगर मान लो 12% हो गया तो, तो बोले आप ज़्यादा तो नहीं ले सकते, जितना 10 के ऊपर जाएगा आप हमको दे देना। क्या यहाँ क्या कर रहे हो आप? इन्वेस्ट। और यहाँ क्या कर रहे थे? उधार। अगर मैं कहूँ क्या मैं दोनों ही टाइप का कॉन्ट्रैक्ट कर सकता हूँ? यस। यहाँ किस साइड बैटिंग किया था? अप साइड, रेट बढ़ने का। और यहाँ क्या बैटिंग कर रहा हूँ? रेट कम होने का। अगर रेट कम हो गया तो मैं डिफरेंस अमाउंट FRA bank से ले लूँगा, अगर रेट बढ़ गया तो मैं डिफरेंस अमाउंट FRA bank को दे दूंगा। पूरी कहानी क्या हुई? कहानी बस इतनी हुई है। एक में आप क्या कर रहे हो, बिल्कुल ध्यान से सुनना बेटे, अब, अब काम की चीज़ लिख रहा हूँ सर। एक में हम कर रहे हैं अपसाइड बैटिंग, और एक में क्या कर रहे हैं हम, डाउन साइड बैटिंग। किस बात का डर है? रेट बढ़ने का। और यहाँ किस बात का डर है? रेट कम होने का। तो देखा जाए तो यहाँ कौन सा पोजीशन ले रहे हैं, लॉन्ग, और यहाँ कौन सा पोजीशन है, शॉर्ट। हालाँकि इसको हम बोलते हैं बाय FRA और इसको क्या बोला जाता है, सेल FRA। ठीक, हमने FRA बाय किया, हमने FRA सेल किया। सेल का मतलब शॉर्ट पोजीशन, ये तो आपको अच्छा है। ओके सर, तो कुछ है ही नहीं, हमसे हमें एग्जाम में क्या आने वाला, हमें एग्जाम में कुछ भी नहीं आने वाला। हमें कहेगा कि बताओ FRA बैंक कितना हमको देगी, कितना राम को देगी, नेट इफेक्ट बताइए, effect on FRA, net settlement amount. बिल्कुल ईजी है, आराम से फटाफट से काम हो सकता, बस लैंग्वेज समझना पड़ेगा। सर कितने माह ये FRA 11% कब का है? आज से 3 महीने बाद 6 महीने के लिए, तो इसको ऐसे लिखा जाता है FRA 3 इंटू नाइन, इस तरह से लिखा जाता है। आज से 3 महीने बाद, इन दोनों के बीच का गैप कितना है, 6 महीने के लिए, इस तरह से लिखा जाता है। ठीक है, रिवीजन कर रहा हूं तो पूरा डिटेल में नहीं समझाऊंगा। ओके सर, यहाँ तक काफ़ी कुछ बात समझ में आ गई है। अब एक बात और मैं सबको समझा रहा हूँ, कभी भी ना जो FRA बैंक है, FRA बैंक वो लिखी ऐसे लिखती है, FRA 3 इंटू नाइन दस परसेंट और ग्यारह परसेंट। इसका मतलब मैं बैटिंग अपसाइड भी कर सकता हूँ, डाउन साइड भी। अपसाइड बैटिंग मतलब बाय FRA बोलते हैं। अगर मैं FRA बाई करूँगा, बाय FRA या FRA बाई कब किया जाता है, जब कॉन्ट्रैक्ट, जब हम बोरो करने वाले होते हैं। सीधी सी बात, अगर FRA खरीदेंगे हम तो बैंक ज़्यादा में ही बेचेंगे, कितना परसेंट, ग्यारह परसेंट। It means ग्यारह परसेंट से ऊपर में मुझे फ़ायदा है। और सेल FRA कब करते हैं हम, डाउन साइड बैटिंग कब करते हैं, जब हम इन्वेस्टमेंट करते हैं। जब हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमें डर है किस बात का, रेट कम ना हो जाए, और जिस बात का डर है उसी में तो बैटिंग करना। तो हम डाउन साइड बैटिंग कब करते हैं, जब इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो इसको क्या बोला जाता है, सेल FRA। हम FRA बेचेंगे तो बैंक FRA खरीदेगा, मतलब down side batting, short position. कसम खा लो, लॉन्ग पोजीशन आपका इस रेट पे रहेगा, शॉर्ट पोजीशन इस रेट। बाय FRA कितने पे, ग्यारह परसेंट पे, और सेल FRA कितना, दस परसेंट पे। हालांकि इस टाइप का क्वेश्चन नहीं आया है जिसमें बिड और आस्क दोनों हो, पर आ गया तो दिक्कत में पड़ोगे।
सर इसका मतलब क्या हो गया? कॉन्ट्रैक्ट टू बोरो ग्यारह। अगर मुझे बोरो करना है, इसको कॉन्ट्रैक्ट टू बोरो भी, बोरो भी बोलते हैं बुक की लैंग्वेज में। अगर मुझे बोरो करना है तो बैंक से कितने परसेंट पे उधार मिलेगा? ग्यारह परसेंट। कॉन्ट्रैक्ट टू बोरो मतलब बाय, कॉन्ट्रैक्ट टू इन्वेस्ट या सेल दस परसेंट। अगर मैं इन्वेस्ट करूंगा तो बैंक में जमा करोगे तो वहीं कितना ब्याज मिलेगा? दस परसेंट। बाकी और डिटेल में इंटरप्रिटेशन पढ़ना तो डिस्क्रिप्शन में जाओगे। चलो जी, जो लिखवाया है, जो पढ़ता है, बस उसको एक बार रीड करवा देता हूँ। देखो, forward rate agreement means forward contract on interest rate, ठीक। It is over the counter, over the counter ये suppose Citi Bank quote F R A three into nine, ten percent, ten point five percent, ten percent, ten point five. तो सबसे पहले कस्टमर बाय, कभी भी इस रेट पे बाय होगा F R A three point nine, ten point five percent के हिसाब से। थ्री इंटू नाइन का मतलब तीन महीने बाद छः महीने के लिए। इसका मतलब वो कस्टमर कॉन्ट्रैक्ट टू बोरो, ठीक है, इतना, या फिर कस्टमर बैटिंग कर रहा है क्या कि रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा? इंक्रीज, मतलब क्या होगा? अपसाइड बैटिंग, या फिर क्या बोल सकते हैं? लॉन्ग पोजीशन, ठीक। और इस पे कौन सा पोजीशन आएगा? इस पे आएगा शॉर्ट पोजीशन। अगर दस परसेंट मतलब कॉन्ट्रैक्टेड टू इन्वेस्ट, या फिर क्या बोल सकते हो कस्टमर बैटिंग कर रहा है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा? फॉल, और बैटिंग कौन सा पोजीशन? शॉर्ट पोजीशन। इतनी बात समझ में आ गई कि हम लॉन्ग पोजीशन भी ले सकते हैं, हम शॉर्ट पोजीशन भी ले सकते हैं। शॉर्ट पोजीशन किस पे ले रहा? लॉन्ग पोजीशन। शॉर्ट पोजीशन मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट के कम होने से फायदा, लॉन्ग पोजीशन मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट के ज़्यादा होने से फायदा। बिना टाइम खराब करें। अब सुनो एक बात और, एफ आर ए ना हम दो एंगल से पढ़ेंगे। एफ आर ए का यूज हेजिंग में भी होगा और एफ आर ए का यूज आर्बिट्रेज में भी होगा। स्पेकुलेशन भी हो सकता है, स्पेकुलेशन हम कर नहीं रहे हैं, हम ये सीखने वाले हैं क्वेश्चन के थ्रू, कोई एग्जांपल नहीं करवा रहा हूं। क्वेश्चन के थ्रू हम ये सीखेंगे कि एफ आर ए का यूज हेजिंग में किस तरह से होता है और एफ आर ए का यूज आर्बिट्रेज में किस तरह से होता है। तो ये रहा क्वेश्चन। सबसे पहले एफ आर ए किसके पॉइंट ऑफ व्यू से? Hedgers. क्वेश्चन पढ़ते हैं। लिखा है Mister Parker and company is contemplating to borrow, उधार लेना चाहती है पार्कर एंड कंपनी और ये लोग बैंक उधार लेना चाहती है किसी बैंक से। कितना रुपए? साठ crore for a period of three month in the coming six month. इसका मतलब समझ रहे हो, ये जीरो थ्री और यहां से सिक्स मंथ मतलब थ्री इंटू नाइन।
The current rate of interest कितना है? 9%। बोले अभी 9% है, पर आने वाले 6 महीने में ये बढ़ सकता है, ठीक, बढ़ सकता है। किस बात का डर है, किस बात का डर है? कहीं रेट बढ़ना हो जाए, अपसाइड बैटिंग सीधा सीधा दिख रहा है। The company want to hedge itself against the likely increase in interest rate. The company banker quote an FRA, ये हो गई FRA bank, FRA, और इन्होंने FRA चलो एक ही रेट दिया है, कितना परसेंट? 9.30%। What will be the effect FRA and actual rate of interest? भाई इसको ये इधर देगा, यहाँ FRA बाय कर रहा है, मतलब 9.3% से ऊपर आ गया तो ये इसको देगा। अगर 9.3% से नीचे हो गया तो फिर हम इसको देंगे। सीधी सीधी बात। इट मीन्स मुझे 9 पॉइंट, मैं 3 महीने बाद जब बैंक से उधार लेने जाऊंगा, मुझे मालूम है कि मैंने बुक कर रखा 9.3%, अगर 12% भी हुआ तो चिंता वाली बात नहीं, 9.3% से ऊपर जितना भी है कौन देगा? FRA बैंक देगा। किसको देगा? FRA बैंक हमको देगा, ठीक है। सीधी सीधी बात। सर आपको कहाँ कहाँ से समझ में आ रहा है कि अपसाइड बैटिंग है? बेटे बहुत, एक तो बोरो लिखा है, मतलब जब भी आप बोरो कर रहे हो तो आपको डर किस बात का? रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ने का, तो आप अपसाइड ही बैटिंग करोगे, ठीक। मतलब FRA क्या करोगे? बाई की सेल्फ अपसाइड बैटिंग मतलब बाय FRA। बोलो इफेक्ट बताइए, इफेक्ट ऑफ FRA और एक्चुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको कितना पड़ा? तो इफेक्ट ऑफ FRA 9.6%। बोले अगर, अगर उस दिन यहाँ रेट 9.6% हो गया तो बोलो कौन जीता? हम जीते। कितने परसेंट से ऊपर हो गया? 9.3% से। कौन किसको देगा? FRA बैंक किसको देगी? पार्कर एंड कंपनी को देगी। तो वही लिखा है, Messrs Parker and company buy FRA, ठीक है, बाय FRA पहले लिख लिया मैंने कि पार्कर एंड कंपनी करेगी क्या? बोले बाय करेगी FRA 9.3% से, बिकॉज पार्कर एंड कंपनी को लग रहा है कि रेट क्या होने वाला है, गो अप होने वाला, बढ़ने वाला, तो होगा ही। अब दो कंडीशन है, दो सिचुएशन है। अगर रेट 9.6% हो जाए तो क्या, अगर रेट 8.8% हो जाए तो क्या? इट मीन्स रेट बढ़ा, दिस इज रेट 9.3% से कंपैरिजन करना है। अगर इससे बढ़ा 9.6 हो गया, हमारी अपसाइड बैटिंग थी, तो कौन किसको देगा? FRA बैंक हमको देगी। तो यहाँ लिखा in this situation FRA bank, FRA bank will pay to Messrs Parker and company. कितना देगी ये इंपॉर्टेंट है। अब सुनो, और कब देगी ये भी इंपॉर्टेंट है। जब भी पूछा जाएगा इफेक्ट ऑन FRA। अब सवाल सुनना ध्यान से, ज़ीरो थ्री और ये छः में नौ। अब बताओ कि रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ गया, 9.6 हो गया, ये कब पता लगा? सर ये तो यहाँ पता लगा कि 9.6 हो गया, तो हम जाएंगे और हम FRA बैंक से पैसे ले लेंगे। कितना परसेंट डिफरेंस, पॉइंट नाइन पॉइंट सिक्स और 9.3, हम पॉइंट थ्री परसेंट लेंगे। कब लेंगे, यहाँ लेंगे कि यहाँ लेंगे? सिंपल सी बात है, हम यहाँ लेंगे। और क्या लेंगे, इंटरेस्ट नहीं लेंगे, इंटरेस्ट का प्रेजेंट वैल्यू लेंगे। सर क्यों, डिस्क्रिप्शन में देखना पड़ेगा, पर सीधी सी बात है जब भी सेटलमेंट की बात आएगी, सेटलमेंट इस यहाँ होना है और उसका प्रेजेंट वैल्यू जितना भी इंटरेस्ट है ना 6 मंथ का, उसका प्रेजेंट वैल्यू जो भी होगा, और प्रेजेंट वैल्यू किस रेट से करेंगे, 9.6% वाले रेट से करेंगे। तो यहाँ कितना रुपए था भाई, अमाउंट कितना था जिस पे बैटिंग हो रही थी, 60 करोड़, तो ये हो गया 60 करोड़। डिफरेंस कितना दिख रहा है आपको, 0.3%। कितने महीने का इंटरेस्ट, 6 महीने कमिंग, फिर से देखते हैं, यहाँ इंटरप्रिटेशन में गलत हो रहा है। For a period of 3 month in the coming 6 month. तो मेरी बात समझो बेटे, बात ऐसी है कि यहाँ FRA ऐसा, ये 0, ये है आज से 6 महीने बाद 3 महीने के लिए लिए चाहिए, आज से 6 महीने बाद 3 महीने के लिए। ओके, तो सर ये सिक्स इंटू नाइन है, हाँ जी सिक्स इंटू नाइन है। तो कितने महीने का इंटरेस्ट मिलेगा मुझे, 3 महीने का इंटरेस्ट डिफरेंस में मिल जाएगा, पर मुझे क्या लेना पड़ेगा, प्रेजेंट वैल्यू। प्रेजेंट वैल्यू यहाँ देखो, यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, नाइन पॉइंट सिक्स, 9.6 है ना, तो 9.6 का प्रेजेंट वैल्यू निकाल लीजिए। 9.6 into three by twelve divided by hundred plus one, one point zero two four इतना मिल जाएगा। That's it. Question यहीं ख़त्म कर दिया। पीएम की मैं बात करूं तो प्रैक्टिस मैनुअल में क्वेश्चन यहीं ख़त्म है, पर फिर भी हम ये देखना चाहते हैं कि एक्चुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट हमको कितना पड़ा। एक्चुअली मांगा भी था actual rate of interest cost company को कितना पड़ा, कंपनी उधार कितने में लेगी, जो हुआ है रेट 9.6 का परसेंट के हिसाब से उधार लेगी, लेकिन उधर से FRA बैंक से मुझे डिफरेंस मिल जाएगा कितना परसेंट, 0.3%। तो अल्टीमेटली मुझे कॉस्ट कितना पड़ा, 9.3% ही पड़ा। दूसरा, अगर 8.8% हो गया तो क्या करेंगे, 8.8% हम क्या कर रहे थे, अप बाई किया था पर रेट हो गया कम, तो डिफरेंस हम देंगे किसको, FRA बैंक को। In this situation Parker and company will pay to FRA bank 60 crore, difference 3 महीने का, प्रेजेंट वैल्यू किसके हिसाब से लेना, 8.8%, 8.8 into three by twelve divided by hundred plus one, कभी भी 1.022 प्रेजेंट वैल्यू ही सेटलमेंट होगा।
अब एक्चुअल कॉस्ट पूछेगा तो हमें जिससे उधार ले, उस बैंक को कितना देना पड़ेगा, 8.8 प्लस FRA बैंक को भी डिफरेंस देना पड़ेगा कितना, 9.3 माइनस 8.8, 0.5, और एक्चुअल रेट कितना पड़ गया हमको, 9.3%। क्वेश्चन आ सकता है 8 नंबर का, इसलिए मैं ये करवा रहा हूँ। और एक क्वेश्चन ले रहा हूँ, इस बार ना मैंने कौन सा पोजीशन लिया था, up long position, up side. एक बार इन्वेस्ट वाला कर ले, डाउन साइड वाला, देखते क्या लिखा। The treasurer of an insurance company expect to have surplus, surplus insurance company के पास तो सरप्लस होना ही होना है। कितना सरप्लस होने वाला है, बोले पाउंड 5 मिलियन आने वाला है। कब, 6 मंथ फ्रॉम नाउ, आज से 6 महीने बाद पाउंड 5 मिलियन आने वाला है। और उन्होंने ये डिसाइड किया इंश्योरेंस कंपनी ने कि हम 3 महीने के लिए इसको डिपॉजिट कर सकते हैं। ये 0, ये 6 और ये 9। आज से 6 महीने बाद कितने मंथ के लिए डिपॉजिट करना है, 3 महीने के लिए। तो डर किस बात का, डिपॉजिट कर रहा है तो डर तो है ही, और डर किस बात का, कहीं रेट ऑफ इंटरेस्ट गिर ना जाए। तो हमने six into nine F R A quoted कितना, 8.75। तो चलो हो गई बैटिंग, 8.75% से कम होगा तो हम जीत जाएंगे। हमें क्या निकालना, इफेक्टिव रेट ऑफ रिटर्न निकालना ऑन हर इन्वेस्टमेंट। ये इफेक्टिव रेट ऑफ रिटर्न नहीं है, ये गलत है बेटे, ये इफेक्ट ऑन FRA करना है, ये कहीं मिस्टेक हुई है। द 3 मंथ डिपॉजिट रेट अगर 9.5% हुआ तो हम कौन सी साइड बैटिंग कर रहे थे, डाउन साइड। रेट कितना हो गया 9.5%। बोलो क्या हम हार गए? यस। इंश्योरेंस कंपनी मतलब हम किसको देंगे डिफरेंस, FRA बैंक को, उसका प्रेजेंट वैल्यू। अगर रेट 8% हो गया तो क्या हम जीत गए? यस, हमें प्रेजेंट वैल्यू जो डिफरेंस है उसका प्रेजेंट वैल्यू हम लोगों को मिल जाएगा। चेक करते हैं, अगर 9.5% हुआ तो effect of FRA in this insurance company will pay to FRA bank settlement कितने का था, 5 मिलियन, 9.5 माइनस 8.7 3 मंथ का, और प्रेजेंट वैल्यू, प्रेजेंट वैल्यू किस रेट से निकालना पड़ेगा, इस रेट से 9.5। देख लेते एक बार, 9.5 into three by twelve divided by hundred plus one, one point zero two three seven five इतना, ठीक है। और effective earning to insurance company, ये मैंने लिख तो दिया, ये इफेक्टिव अर्निंग नहीं होना चाहिए, इफेक्टिव अर्निंग का कोई लॉजिक नहीं। अर्निंग का मतलब हो सकता है कोई बोल रहा है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट टोटल मिलाकर कितना पड़ा, ठीक है। 9.5% हमने कमाया, किससे कमाया, इंश्योरेंस कंपनी ने, जो बैंकर है उससे कमाया, और डिफरेंस हमको देना पड़ा किसको, FRA बैंक को, तो इफेक्टिव अर्निंग तो 8.75% ही होगी। ओके, दूसरा रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर आठ परसेंट हो गया तो डिफरेंस हमें मिलेगा किससे, एफआरए बैंक से। ये डिफरेंस तीन महीने का प्रेजेंट वैल्यू ले लेना आठ परसेंट के साथ इतना मिलेगा, और इफेक्टिव अर्निंग कमाई कितनी होगी आठ परसेंट ये, और पॉइंट सेवन फाइव किससे मिलेगा, एफआरए से मिलेगा। कोई दिक्कत की बात नहीं। एफआरए में ही टाइम लगेगा, मैं फिर से बोल रहा हूँ, फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट में टाइम लगेगा। चलो चल रहे हैं आगे। तो एफआरए अभी तक किस क्या किया आपने, हेजिंग किया, हेजिंग किया, जिस बात का डर था उसी में बैटिंग किया और आपने हेज कर लिया, ठीक। अब कर रहे हैं हम आर्बिट्रेज। सर ये आर्बिट्रेज क्या है, ये थोड़ा सा समझाना पड़ेगा क्योंकि मैं सीधा आगे बढ़ूँगा ना तो आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। सुना ध्यान से, मैं पहले समझा दूँगा फिर तो क्वेश्चन फटाफट से हो जाएगा, क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम नहीं। मैं एक पर्सन, मैं ना एक साल के लिए पैसा जमा करना चाहता हूँ। सर कितना रुपए जमा करना चाहते हैं? मैं एक साल के लिए एक लाख रुपए मैं जमा करना चाहता हूँ। मेरे पास दो बैंक है, बैंक ए और बैंक बी। एक साल के लिए मैं पैसा जमा करना चाहता हूँ। मैं बैंक ए के पास गया, मैंने कहा बैंक ए एक साल के लिए बारह महीने के लिए मुझे पैसे जमा करना है, ट्वेल्व मंथ्स के लिए। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना, इनका ये कहना दस परसेंट। एक साल के लिए जमा करो कितना परसेंट मिलेगा, दस परसेंट। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है। मैंने कहा मैं फिर भी दूसरे बैंक से पूछ लो, दूसरे बैंक के पास गया, मैंने कहा बैंक भी आप बताओ, बोले हम एक साल के लिए जमा करवाते ही नहीं हैं, हम छः महीने के लिए जमा करवाएँगे। और फिर मैंने कहा फिर छः महीने बाद वापस फिर हम रीसेट होगा रेट, और फिर छः महीने बाद बताएँगे। बोले मतलब समझाओ, बोले देखो साहब ये समझा रहे हैं, बोले आप सिक्स मंथ के लिए जमा कर देना तो आपको हम देंगे बारह परसेंट पर एनम, मतलब छः महीने का छः परसेंट। मैंने कहा यार आप तो ज़्यादा दे रहे हो। बोले हाँ लेकिन सिर्फ छः महीने के लिए। और मैंने कहा छः महीने बाद, बोले फिर हम देखेंगे कि क्या रेट है। फिर अगले छः महीने के अगले, जैसे आज से छः महीना हुआ, बोले छः महीने बाद फिर हम सोचा जाएगा कि किस रेट से आपको और इंटरेस्ट देना। बोले उस समय आप चार परसेंट कर दिए, तो बोले हाँ चार परसेंट भी हो सकता, पाँच परसेंट भी हो सकता, पंद्रह भी हो सकता, कह नहीं सकते। बोले यार आप तो रिस्क है। बोले हाँ रिस्क तो है। मैं किस बैंक में जमा करना चाहता था, मैं इस बैंक में जमा करना चाहता था, पर इस बैंक में जमा करने में प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम क्या है, इंटरेस्ट ज़्यादा मिल रहा है लेकिन सिर्फ छः महीने तक, छः महीने बाद मुझे नहीं मालूम कि रेट क्या हो जाएगा, जबकि ये मुझे आज ही बता रही कि दस परसेंट आपको मिलेगा मिलेगा। दिल क्या बोल रहा है, दिल बोल रहा है यहाँ जमा करो, पर प्रॉब्लम बस एक ही तो है, प्रॉब्लम बस इतनी है कि अगर मैं यहाँ जमा कर देता हूँ तो छः महीने बाद अगर रेट कम हो गया तो क्या होगा। और पिक्चर में कौन आया, पिक्चर में आया F R A bank. F R A bank. और एफ आर ए बैंक बोल रही है कि बोलो क्या टेंशन है। मैंने कहा F R A bank tension ये है कि आप हम छः महीने के बाद क्या होगा, बोले छः महीने के बाद हमारे यहाँ आकर जमा कर देना, हालांकि ऐसा होगा नहीं, जो भी डिफरेंस है वो हो जाएगा, पर स्टोरी घुमाने के लिए ये बोल रहा है एफ आर ए बैंक कि छः महीने बाद सर हमारे यहाँ आकर जमा कर देना, और सुनना बेटे, और कॉन्ट्रैक्ट हम आज ही कर लेते हैं इस पार्टी से, F R A bank contract आज ही कर देगी कि आप छः महीने बाद आ जाना और इस रेट पे हमारे यहाँ जमा कर देना। तो हमने कहा एफ आर ए बैंक कितना रेट दे रहा है, बोले आप डिसाइड करो। मैंने कहा हाँ मैं डिसाइड करता हूँ, मेरी यहाँ कमाई कितने की है सर, आप, आपकी यहाँ कमाई कितने की है, यहाँ कमाई है एक लाख दस हज़ार की, यहाँ कमाई कितने की छः माह तक एक लाख छः हज़ार विथ इंटरेस्ट एक लाख। अगर मैं यहाँ जमा करूँ तो एक लाख दस हज़ार ले जा लूँगा, लेकिन यहाँ जमा करूँ तो छः महीने बाद कितना मिलेगा, एक लाख छः हज़ार। मतलब मुझे कम से कम और कितना चाहिए, चार हज़ार चाहिए, चार हज़ार रुपये और चाहिए। अगर ये चार हज़ार रुपये एफ आर ए बैंक मुझे दे देती तो बात खत्म। तो मैंने कहा बैंक एफ आर ए बैंक आप, मैं छः महीने बाद आऊँगा, कितना जमा करने, एक लाख छः हज़ार जमा करने, क्या आप मुझे चार हज़ार रुपये दे सकते हो? बोले ऐसा नहीं, इंटरेस्ट बोलो ना। मैं कहा रुक जाओ, चार हज़ार मुझे चाहिए, एक लाख छः हज़ार इंटू हंड्रेड, पर ये जो है ये कितने महीने पीरियड का है, ये छः महीने का, तो मुझे पर एनम बेसिस पर इंटरेस्ट बताना पड़ेगा। चार हज़ार डिवाइडेड बाय एक लाख छः हज़ार into hundred into twelve by six, seven point five five percent per annum. मैं एफ आर ए बैंक से बोल रहा हूँ, एफ आर ए बैंक मुझे seven point five five percent चाहिए चाहिए भाई, तब भी चाहे मैं यहाँ जमा करूँ चाहे यहाँ जमा करूँ, सबकी सब इक्वल हो जाएगा। यहाँ तक ठीक है। अब मैं एफ आर ए बैंक के पास गया, मैंने कहा सुनो एफ आर ए बैंक, आप बताओ कि मैं आपके पास जमा करूं तो आप कितना दोगे, मैं पूछ रहा हूं एफ आर ए बैंक से। एफ आर ए बैंक भाई बोले आपको कितना चाहिए, मैंने कहा वो मुझे कितना चाहिए, मैं तो कस्टमर हूं ना, आप बताओ। तो एफ आर ए बैंक बोलते ठीक है ठीक है, हम आपको देंगे दस परसेंट पर एनम, आ जाना आज से छः महीने बाद, कॉन्टेक्ट कर लो, मैं तैयार हो जाऊंगा। मैंने कहा मुझे तो seven point five five percent ही चाहिए, आप तो दस परसेंट दे रहे हैं। मैं इसको बताऊंगा थोड़ी, मैंने खुद ने निकाला कि यार seven point five five percent मिलना चाहिए, जबकि मिल कितना रहा दस परसेंट, मैं आराम से तैयार हो जाऊंगा। पर अगर वो कहेगा कि हम देंगे पाँच परसेंट पर एनम, हमने कहा छोड़ो, आपसे के साथ तैयार करने में कोई मतलब नहीं है, हमको इधर ही अच्छा लग रहा है। बात समझने की कोशिश करना। सवाल ये है, मुझे एग्जाम में ये निकालना पड़ेगा, इसको बोला जाता है ये वाला रेट। ये क्या एक्चुअल में नहीं, एक्चुअल का रेट तो एफआरए बैंक बताता है, ये मुझे निकालना पड़ता है। इससे बोला जाता है थ्योरेटिकल, थ्योरेटिकल FRA, ये रेट होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा मिल रहा है तो मैं यहाँ इन्वेस्ट करूँगा, अगर इससे कम मिल रहा है तो मैं यहाँ से उधार लूंगा। इस तरह से मैं आर्बिट्रेज प्रोसेस बताऊंगा। सबसे पहले क्या मुझे ये निकालना सिखाना पड़ेगा? यस। और ये कैसे करते हैं, ये बैंक इज इक्वल टू ये बैंक, यहाँ जमा कर रहे हो तो वन पॉइंट वन जीरो, समझ रहे हो ना, वन पॉइंट वन जीरो, और इधर जमा कर रहे हो तो वन पॉइंट छः महीने के लिए जीरो सिक्स, और ये फिर आर ऐसे हमने करके मैंने करवाया था, फिर फॉर्मूला बताया था बड़ा वाला फैक्टर डिवाइडेड बाय छोटा वाला फैक्टर, ठीक है। सुनो भाई, डिटेल में नहीं पढ़ा सकता मैं ना, डिटेल में चला जाता हूँ एक्चुअली, इसलिए डिटेल में चला जाता हूँ। मुझे ऐसा लगता पता नहीं आपको समझ में आएगा कि नहीं आएगा, मुझे ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना। चलो, तो थ्योरेटिकल एफआरए कैसे निकालते हैं, इस तरह से हम डिजाइन बनाते थे, यहाँ जीरो लिखते थे, यहाँ सिक्स लिखते थे, ट्वेल्व, डायरेक्ट जाते हो तो वन पॉइंट वन जीरो, ऐसा जाते हो तो वन पॉइंट जीरो सिक्स पीरियोडिकल कर लेते थे। यहाँ का वैल्यू निकालना होता था, ये इज इक्वल टू ये, यही काम होता था। तो हम क्या करते थे, वन पॉइंट वन जीरो ऊपर वाला इज इक्वल टू होना चाहिए वन पॉइंट जीरो सिक्स और वन प्लस आर, तो R is equal to one point one zero divided by one point zero six minus one into hundred. मुझे पर एनम बेसिस पे बताना पड़ता था, तो ये है छः महीने का, तो बारह महीने का कितना, इसी तरह से निकलते थे। One point one zero divided by one point zero six minus one into hundred into twelve by six, answer आ गया seven point five five percent, ठीक है। हालांकि और भी एक था, बड़ा वाला फैक्टर डिवाइडेड बाय छोटा वाला फैक्टर, पर छोड़ो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, सीधा क्वेश्चन कर रहा हूँ। थ्योरेटिकल एफआरए निकालना, एक आध एक, एक दो एग्जाम्पल लिया है ताकि थ्योरेटिकल एफआरए निकल जाए फटाफट से।
थ्री मंथ लाइबोर, लाइबोर मतलब समझ रहे हो ना सर, समझाओ ना क्या होता, नहीं समझा रहा हूँ, इतना टाइम ही नहीं। थ्री मंथ लाइबोर कितना परसेंट है, बारह परसेंट। सिक्स मंथ लाइबोर कितना है, पंद्रह परसेंट। तो एक डायग्राम बनेगा और डायग्राम ऐसे ही बनेगा, ये जीरो, मैक्सिमम पीरियड कितना है सिक्स, और सिक्स मंथ का कितना दिया पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट का आधा साढ़े सात परसेंट, तो यहाँ लिख देंगे हम पीरियोडिकल one point zero seven five, और बारह परसेंट थ्री मंथ, तो थ्री मंथ का कितना हो जाएगा वन पॉइंट जीरो थ्री, तो मुझे ये वाला निकालना पड़ेगा three month F R A, three into six F R A बोलते हैं इसको। तो बड़ा वाला फैक्टर डिवाइडेड बाय छोटा वाला one point zero seven five divided by one point zero three, या फिर क्या कर सकते हैं one point zero three into one plus R is equal to one point zero seven five, तो आंसर कितना आ गया seventeen point four seven percent. ऐसे ही है, सिक्स मंथ दिया है और नाइन मंथ, तो यहाँ से ऐसा हम डायग्राम बनाएंगे, एक होगा जीरो, एक होगा सिक्स, एक होगा नाइन। पहले नाइन मंथ वाला बारह परसेंट, तो नौ महीने का कितना जाएगा नौ परसेंट, तो यहाँ जाएगा वन पॉइंट जीरो नाइन। और सिक्स मंथ वाला नाइन परसेंट, तो छः महीने का कितना जाएगा साढ़े चार percent, one point zero four five, तो one point zero nine divided by one point zero four five, answer कितना जाएगा seventeen point two two. Theoretical F R A आपको निकालना सीखना पड़ेगा सर। क्यों सीखना पड़ेगा? क्योंकि ये एग्जाम में आता है, एफ आर ए निकालो, थियोरेटिकल एफ आर ए निकालिए। चलो जी, आर्बिट्रेज का क्वेश्चन मुझे करवाना था, दो एग्जाम्पल करवाऊंगा, एक क्वेश्चन कराऊंगा, एफ आर ए खत्म, दो एग्जाम्पल एक क्वेश्चन, एफ आर ए खत्म हो जाएगा। हम्म, सिक्स मंथ लाइबोर बारह परसेंट, ठीक है sir. Twelve month LIBOR ten percent, सुनना ध्यान से, ये जीरो, ये सिक्स, ये ट्वेल्व, सिक्स मंथ ये ले लेते हैं, यहाँ से सिक्स मंथ कितना है बारह परसेंट, तो वन पॉइंट जीरो सिक्स। आगे ट्वेल्व मंथ लाइबोर, यहाँ से twelve month one point one zero. Calculate theoretical six into, मतलब यहाँ का रेट पूछ रहा है, तो बड़ा वाला फैक्टर डिवाइडेड बाय छोटा वाला फैक्टर, तो और इन पर एनम seven point five five percent. तो मेरे लिए थियोरेटिकल एफ आर ए निकल गया, और कितना निकला थियोरेटिकल एफ आर ए, मैं एफ आर ए बैंक से कहता हूँ मैं seven point five five percent पर तैयार हूँ उधार लेने को।
अब सुनो बेटे, अब काम की चीज, suppose bank FRA bank quote FRA ten percent twelve percent, ten percent और ट्वेल्व परसेंट मैं पहले भी समझा चुका हूं। अगर मैं जमा करता हूं तो कितना परसेंट ब्याज मिलेगा, दस परसेंट। अगर उधार लेता हूं तो कितना परसेंट ब्याज मिलेगा, बारह परसेंट। सुनो, ये जो निकला है सेवन पॉइंट फाइव फाइव परसेंट, क्या इसका इंटरप्रिटेशन किया जा सकता है? यस। इसका मतलब है अगर मैं जमा करने जाता हूं एफआरए बैंक के पास तो कम से कम मुझे कितना इंटरेस्ट चाहिए, seven point five five percent interest चाहिए कम से कम। और अगर मैं उधार लेने जाता हूं एफआरए बैंक से, एफआरए बैंक से, तो मैं ज्यादा से ज्यादा कितना इंटरेस्ट दे सकता हूं, सेवन पॉइंट फाइव फाइव परसेंट। और एफआरए बैंक कितना इंटरेस्ट देने को तैयार है, क्या सेवन पॉइंट फाइव फाइव से ज्यादा दिख रहा है? यस। तो पक्का मैं एफआरए बैंक में क्या करूंगा, जमा करूंगा, और जमा करने पे इंटरेस्ट कितना मिलेगा, दस परसेंट। ठीक है, अब मैं आर्बिट्रेज करवा रहा हूं। आर्बिट्रेज, सर आर्बिट्रेज का भी वीडियो डाला है कि डिटेल में? यस, आर्बिट्रेज का भी डिस्क्रिप्शन में जाओगे डिटेल में वीडियो मिल जाएगा। अब क्या करूंगा बेटा, ये डायग्राम आपके सामने होना, फाइनल क्या हो रहा है, मैं इन्वेस्ट करने को तैयार हूं, तो मैं किसी बैंक से दस परसेंट के हिसाब से पैसा उधार लूंगा, एक लाख दस हजार। फिर से किसी बैंक से बारह महीने के लिए दस परसेंट के हिसाब से पैसा उधार ले लूंगा और फिर उसको मैं इन्वेस्ट कर दूंगा। सबसे पहले किसी दूसरे बैंक में इन्वेस्ट करूंगा, कितने के हिसाब से, छह परसेंट के हिसाब से दूसरे बैंक में, और फिर एफआरए बैंक में फिर से इन्वेस्ट कर दूंगा, कितने के हिसाब से, दस परसेंट के हिसाब से। मतलब क्या ये रेट ज़्यादा दिखाई दे रहा है? यस, तो इधर से उधार लेना है और इधर क्या करना है, इन्वेस्ट कर देना है। यही हमने पढ़ा था। क्यों मुझे बताओ, एफआरए ओवर प्राइस है कि under price? FRA over price है कि under price? Sir over priced है, ओवर प्राइस है, ज़्यादा है सर, ज़्यादा है, ज़्यादा ज़्यादा है तो सेल कर देंगे, ज़्यादा भाई ज़्यादा रेट पे सेल करते हैं, अगर कम होता तो हम बाई कर लेते। तो ये लिखा FRA is over priced, hence sell FRA। ठीक, सेल का मतलब कॉन्ट्रैक्ट टू इन्वेस्ट। तो अभी क्या करेंगे, बोरो करेंगे एक लाख रुपए दस परसेंट के हिसाब से, एक साल एक लाख रुपए फिगर ले लेना इस रेट पे, तो पक्का हो गया मुझे यहाँ कितना देना, एक लाख दस हजार। इन्वेस्ट करो एक लाख बारह परसेंट के हिसाब से कितने में, छह महीने में। और आज ही एक काम करो, आज सेल कर दो एफ आर ए सिक्स, कितने परसेंट के हिसाब से, दस परसेंट के हिसाब से। एक साल बाद क्या होगा, कैश इनफ्लो पैसा आएगा, कितना आएगा, एक लाख रुपए जो लगाया था छः परसेंट यहाँ से मिलेगा, पाँच परसेंट एफ आर ए बैंक से मिलेगा, तो एक लाख ग्यारह हज़ार तीन सौ रुपये मुझे मिलेंगे। और मुझे वापस कितना करना है, एक लाख दस हज़ार, तो मेरी तेरह सौ रुपये की कमाई हो जाएगी। ठीक है सर, ऐसी वाला और एक क्वेश्चन है, अब टाइम नहीं लगना चाहिए।
फिर से क्वेश्चन तो वही है, सिक्स मंथ लाइबोर दे रखा है, ट्वेल्व मंथ लाइबोर दे रखा है, FRA निकालना तो FRA कितना आ गया, FRA उतना ही आएगा, कितना seven point five five percent. FRA तो उतना ही आएगा seven point five five percent. Bank क्या कोट कर रहा है बेटे, बैंक ने कोट कर रखा है इस बार सिक्स परसेंट सेवन परसेंट, ज़्यादा है कि कम? कम, तो बाय FRA। इसका मतलब मैं फिर से समझा रहा हूँ डायग्राम से, ये ज़ीरो, ये सिक्स, ये ट्वेल्व, इस रूट से गया तो वन पॉइंट वन ज़ीरो, इधर से जा रहा हूँ तो वन पॉइंट ज़ीरो सिक्स, ये वाला रेट मुझको चाहिए था और ये वाला मुझे कम दिख रहा, कम, तो सिंपल सी बात इधर से इधर कम है ना बेटे, कम, तो यहाँ से हम उधार लेंगे और इधर इन्वेस्ट कर देंगे, बात खत्म। इसका मतलब हम क्या करेंगे, हम उधार, हम इस बार क्या FRA बाय उधार लेंगे, मतलब बाय करेंगे, बाय FRA। करना क्या, बोरो करना, इधर से बोरो करो एक लाख बारह परसेंट के हिसाब से कर लिया, उसके बाद इन्वेस्ट कर दीजिए एक लाख रुपए दस परसेंट के हिसाब से कर दिया, और एक कॉन्ट्रैक्ट कीजिए, कॉन्ट्रैक्ट टू बारो कि हम बोरो कर लेंगे बाय FRA सात परसेंट के हिसाब से। ठीक सर, यहाँ जो आप उधार ले रहे हो, बाकी बहुत सारा डिटेल में मेरा पढ़ाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक दोगे। कैश इनफ्लो एक लाख इंटू वन पॉइंट, इधर से कितना आएगा एक लाख दस हज़ार, और इधर देना कितना पड़ेगा, पहले एक लाख वन पॉइंट जीरो सिक्स यहाँ दोगे, और ये पैसा कहाँ से उधर किसी और बैंक से, तो वन पॉइंट जीरो थ्री फाइव यहाँ, ये सात परसेंट के हिसाब से आपने बोरो किया, तो टोटल गेन कितना हो गया दो सौ नब्बे। Revision करवा रहा हूँ मैं बार बार आपको क्यों याद दिला रहा हूँ, क्योंकि किसी को ये ना लगे कि सर क्या समझा रहे, थोड़ा फास्ट फास्ट चल रहा हूँ इसलिए चल, तो भी मैं अभी स्लो ही चल रहा हूँ, फास्ट इसलिए क्योंकि टाइम है नहीं है मुझे पूरा कवर करवाना। FRA, तो FRA दो हो गए हमारा, किस किस के हिसाब से मैंने किया, स्पेकुलेशन तो है नहीं, आर्बिट्रेज हेजिंग के हिसाब से कर लिया, अब Arbitrageur के हिसाब से ये क्वेश्चन है, देख लेते हैं। The following market data is available, dollar JPY एक सौ सोलह, ठीक है, डिपॉजिट रेट, डॉलर का डिपॉजिट थ्री मंथ के लिए, सिक्स मंथ के लिए पर एनम दिया, और ये इनका डिपॉजिट रेट, ये इनका पॉइंट टू फाइव परसेंट है, चाहे आप थ्री मंथ के लिए जमा करो चाहे आप सिक्स मंथ के लिए जमा करो, पॉइंट टू फाइव परसेंट ही है, ठीक है, पर एनम। तो F R A for yen is nil, तो ये बेकार का दे रखा है, इसकी हमको जरूरत नहीं। What should be three month F R A rate at three month forward, three month F R A for three month forward मतलब क्या हुआ, जीरो थ्री, तीन महीने के लिए, तीन महीने, three month FRA, three month FRA at three month forward, three month forward पे थ्री मंथ FRA चाहिए आपको। मतलब क्या करना पड़ेगा, हमको चाहिए FRA थ्री इंटू सिक्स, तो रेट दिया होगा सर, ये दिया है, कितना कितना दिया है सुनना ध्यान से, थ्री सिक्स, थ्री मंथ वाला कितना दिया फोर पॉइंट फाइव और ये कितना फाइव, तो यहाँ से यहाँ ले लो सीधा, फाइव का आधा कितना हो जाएगा वन पॉइंट ज़ीरो टू फाइव, और ये ले लो थ्री मंथ कितना फोर पॉइंट फाइव, थ्री मंथ का निकालो कितना आया four point five into three by twelve divided by hundred plus one, one point zero one one two five, one point zero one one two five, this divided by this, तो यहाँ का रेट आ गया, यहाँ का रेट कितना आ गया फाइव पॉइंट फोर फोर परसेंट। तो पहला वाला पॉइंट में क्या मांगा था, पहले वाले पॉइंट में सिर्फ और सिर्फ उसने क्या मांगा था, FRA मांगा था, और वो हमने निकाल लिया। पॉइंट नंबर टू, अब इसको ध्यान से समझना। पॉइंट नंबर टू लिखा है the six and twelve month LIBOR five percent and six point, फिर से बोल रहा हूँ जीरो सिक्स और twelve, the six and twelve month LIBOR, six month और ट्वेल्व मंथ, सिक्स मंथ लाइबोर है फाइव परसेंट मतलब वन पॉइंट ज़ीरो टू फाइव, और ये कितना है सिक्स पॉइंट फाइव मतलब वन पॉइंट ज़ीरो सिक्स फाइव। तो क्या यहाँ का वैल्यू निकाल सकते हो? यस निकाल लेंगे, ठीक है, जब मांगेगा तो। पर वो क्या बोल रहा, अब bank is quoting six into twelve F R A, और किसी एफ आर ए बैंक ने कोट कर रखा है, आर्बिट्रेज वाली बात है, कितना सिक्स पॉइंट फाइव जीरो और six point seven five, is any arbitrage opportunity. तो बस सर जी पहले ये निकालते हैं फिर सोचेंगे क्या करना। तो चलो बड़ा वाला फैक्टर डिवाइडेड बाय छोटा वाला फैक्टर, आंसर कितना आ गया seven point eight percent. Seven point eight percent का मतलब कि अगर हम इन्वेस्ट करेंगे तो कितने परसेंट पे सेवन पॉइंट एट, अगर हम उधार लेंगे तो कितने परसेंट पे सेवन पॉइंट एट, यही मतलब है। अब देखते हैं बैंक कितना, ये तो कम दिख रहा है सर, सेवन पॉइंट एट से कम है, वाओ लॉटरी लग गई। अगर कम है तो हम उधार ले लेंगे, कम रेट पे भाई उधार ले लो, और उधार लोगे तो किस रेट पे होगा, इतने तो हम समझदार हैं, उधार लेंगे तो कितना सिक्स पॉइंट सेवन फाइव, तो फाइनल हो गया। आर्बिट्रेज कैसे निकालेंगे, यहाँ से उधार लेना, यहाँ से उधार, इधर से उधार मतलब इधर से, इधर से उधार लेना और इधर इन्वेस्ट करना, ठीक। इट मीन्स सिक्स पॉइंट सेवन फाइव हमारा कंफर्म हो गया। आर्बिट्रेज प्रोसेस देख लीजिए। Since actual FRA is less than theoretical FRA, FRA is under price, सस्ता है, तो हमें क्या करना चाहिए, buy FRA, contract to borrow. कितना बोरो करेंगे, बोरो कितना करोगे? एक लाख कितने के हिसाब से? पाँच परसेंट कितने मंथ के लिए? सिक्स मंथ। यहाँ पाँच परसेंट के हिसाब से यहाँ उधार लेंगे, ठीक है। इसके बाद इन्वेस्ट कर देंगे सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से, और एफ आर ए बाई करेंगे कितने के? सिक्स पॉइंट सेवन फाइव के, ठीक है। प्रैक्टिस में उन्होंने एक रुपये लेकर किया, एक डॉलर लेकर किया, मैं एक लाख डॉलर लेकर कर रहा हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। तो कैश इनफ्लो एक लाख डॉलर जो इन्वेस्ट किया है आपने कितने परसेंट? सिक्स परसेंट के हिसाब से, तो इतना आएगा एक लाख छः हज़ार पाँच सौ डॉलर। और जो आउटफ्लो जाएगा एक lakh into one point zero two plus F R A bank को इतना जाएगा तो इतना जाएगा, तो टोटल मिलाकर पाँच सौ चालीस का मेरा आर्बिट्रेज गेन हो जाएगा, ठीक है जी। ये क्वेश्चन एकमात्र क्वेश्चन है आर्बिट्रेज का। सर ये क्वेश्चन भी डला हुआ है क्या? यस, डिटेल में वीडियो डला हुआ है इसका। अब एक क्वेश्चन है जो एफआरए का क्वेश्चन नहीं है, एक्चुअल में इसमें इंटरेस्ट रेट गारंटी भी है। सर गारंटी क्या होता है इंटरेस्ट रेट गारंटी, अब समझाऊँगा बेटे ये क्वेश्चन के साथ साथ। चलो जी, इंटरेस्ट रेट गारंटी क्या है समझेंगे, इसमें एफआरए भी मिक्स है। लिखा two companies ABC limited and XYZ limited approaches approach the DEF bank for FRA. They wants to borrow a sum of hundred crore. वो बोरो करना चाहते हैं, कितना रुपए बोरो करना था? सौ। After two year for a period of one year. ये जीरो, ये टू, एक साल के लिए मतलब थ्री, दो साल बाद बोरो करना है और कितने पीरियड के लिए? इस पीरियड के लिए, ठीक ठीक है, समझ में आ गया। लिखा bank has calculated yield curve of both company, दो कंपनी एक्स वाई जेड और ए बी सी, ठीक है, एक्स वाई जेड और A B, sir A B C को रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा, यस ए बी सी का हो सकता क्रेडिट रेटिंग खराब है, एक्स वाई जेड का क्रेडिट रेटिंग अच्छा होगा, ठीक। The difference in yield curve is due to the lower credit rating of ABC limited, बिल्कुल सही लिखा है, compare to X Y Z limited. भाई दो अलग अलग कंपनी है तो बैंक दो अलग अलग कंपनी को अलग अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से उधार दे सकता है, डिपेंड करता क्रेडिट रेटिंग। किसी के क्रेडिट रेटिंग खराब है तो उसको से ज़्यादा ब्याज लेंगे। यही तो लोन प्राइसिंग है। रिस्क मैनेजमेंट पढ़ रहे हो ना, उसमें रिस्क मैनेजमेंट में तो आपको पढ़ने को मिलेगा, कहाँ मिलेगा मालूम है? क्रेडिट रिस्क। छोड़ो ना यार, मैं कहाँ पहुँच। चलो जी, you are required to calculate the, क्या मांगा, you are required to calculate the rate of interest DEF bank would quote under two into three F R A using the company's yield information as quoted above. चलो भाई मुझे एफ आर ए निकालना है, ये लो, ये ज़ीरो, ये टू और ये थ्री। सबसे पहले किसका देख लें, एक्स वाई जेड का 4.2% एक साल का पर एनम, तो दो साल का कितना, तो 1.042 पावर कितना हो जाएगा 2। दो साल के लिए कंपाउंडिंग एनुअली लेकर चल रहा हूँ, पीएम के हिसाब से वैसे ही करूँगा मैं कंपाउंडिंग एनुअली। और ये कितना है 3 साल के लिए, तो कितना हो जाएगा 1.0448 पावर 3। तो मुझे ये वाला निकालना पड़ेगा, दैट्स इट। तो ये 1.0448 इधर से लो 1.042 और 1 प्लस are, तो आर की वैल्यू निकल सकती है कि यस कितना आ जाएगा 5.404%। मतलब ये हुआ कि आज से दो साल बाद, आज से दो साल बाद एक्स वाई जेड के लिए अगर हमको, अगर हमको उधार देना है, कॉन्ट्रैक्ट करना, तो हम एक्स वाई जेड से बोल सकते हैं कि सर जी हम आपको 5.04% के हिसाब से उधार दे सकते हैं। This is forward rate agreement. ऐसे किसका निकलेगा, एबीसी। तो एबीसी के साथ क्या सिचुएशन होने वाली देख ले क्या, सेम सिचुएशन 0 2 3, ये यहाँ का ले लो कितना 1.0548 पावर 2, यहाँ का ले लो 1.0578 पावर 3, तो ये तो निकल जाएगा। देखते कैसे बनाया है, 1.05783 ले लिया, 1 ठीक है वही निकला, तो आंसर कितना आ गया 6.38। तो पहला और दूसरा, पहले पार्ट में तो कुछ था ही नहीं, जो फर्स्ट वाला पार्ट है उसमें हम लोगों को एफ आर ए ही निकालना था और एफ आर ए हमने निकाल लिया, कोई मुश्किल था नहीं एफ आर ए निकालना। दूसरा वाला पॉइंट क्या है, दूसरा वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है। सपोज बैंक ऑफर, ये इंपॉर्टेंट है बेटे ये line, suppose bank offer interest rate guarantee for a premium of 0.1% of the amount of loan. You are required to calculate the interest payable by XYZ Limited if interest rate in 2 years turn out to be 5.5%. Sir क्या बोल क्या रहा है समझो बेटे, किसकी बात है यहाँ, पूरी की पूरी बात यहाँ। Suppose bank of guarantee X Y Z limited, okay X Y Z limited मतलब इसकी बात हो रही।
जो डीईएफ बैंक है वो एक्स वाई जेड से बोल रही है कि हम फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट नहीं कर रहे हैं, हम इंटरेस्ट रेट गारंटी। बोले क्या है इंटरेस्ट रेट गारंटी, पूछने को तैयार है एक्स वाई जेड। बोले एक्स वाई जेड बोल, से बोला जा रहा है कि देखो साहब चिंता मत करो, हम बैठे हैं, आपको 5.04% से ऊपर नहीं देने देंगे इंटरेस्ट। आपको दो साल बाद जब जरूरत पड़ेगी ना, आप मार्केट जाना और पैसे उठा लेना। अगर अगर रेट ज़्यादा हो गया, रेट ज़्यादा हो गया तो हम बैठे हैं, हम आपको डिफरेंस देंगे, ये हमारी गारंटी है। बदले में आपको क्या देना पड़ेगा, प्रीमियम देना पड़ेगा। बोले अच्छा, और अगर रेट कम हो गया तो बोले टेंशन नहीं, आपकी मर्जी, आप फिर तो आप आज़ाद हो, रेट कम हो गया तो खुशी की बात है। फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट में नहीं होता था, फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट में डिफरेंस मिलता था। रेट फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट में हमें मिलता भी था, हमें देना भी पड़ता था। इसमें कुछ नहीं है, इसमें गारंटी मिल गई है। गारंटी कितनी की मिल गई है कि 5.04 से मुझे ज़्यादा नहीं देना पड़ेगा, कम होगा तो कोई दिक्कत की बात नहीं, फिर मेरा तो फायदा ही फायदा। वो बोल रहा है अगर रेट हो गया 4.5% तो मेरा टेंशन खत्म, फिर तो मुझको कुछ नहीं देना, मैं एक्स वाई जेड, मेरा टेंशन खत्म। लेकिन 5.5% हो गया तो मुझे बाहर तो 5.5 के हिसाब से उधार लेना पड़ेगा, लेकिन ये जो डीईएफ बैंक है इसने गारंटी दी थी कि 5.04 से ज़्यादा नहीं पड़ेगा, तो मुझे डिफरेंस मिल जाएगा। पर इन सब के लिए इंटरेस्ट रेट गारंटी में मुझे क्या देना पड़ेगा, प्रीमियम। लेकिन FRA में ये नहीं था, FRA में प्रीमियम जैसी कोई चीज़ नहीं हुआ करती थी। तो बोल रहा है कि बताओ क्या इफेक्ट पड़ेगा अगर रेट ये हो जाए तो, अगर रेट ये हो जाए तो। देखते हैं सॉल्यूशन क्या। Calculation of interest payable by X Y Z. अगर रेट हो जाए 5.4% तो, तो interest paid by X Y Z to banker, banker को कितना देना पड़ेगा, हमें तो उतना ही देना पड़ेगा, 100 का 4.5% तो 4.5 करोड़। क्या हमें डीईएफ से कोई लेन देना नहीं, रेट तो कम हो गया तो हमारा तो फायदा फायदा, डीईएफ से कोई लेना देना नहीं है। और प्रीमियम का तो हमारे जेब से आज ही गया, टाइम वैल्यू ऑफ मनी को इग्नोर कर रहा हूँ मैं। तो टोटल कितना आ गया 4.6 करोड़, 4.5 बैंकर को दिया और प्रीमियम 0.1 दिया तो 4.6 करोड़ हमारा बढ़ा। लेकिन रेट कितना हो गया 5.5% हो गया, 5.5। तो हमें बैंकर को तो 5.5 देना पड़ेगा, लेकिन उस भाई साहब ने गारंटी दिया था, किसने, डीईएफ ने, तो डिफरेंस देगा वो, डिफरेंस कितने का 5.5% माइनस 5.04%, जीरो फोर है इंटू कितना 100 करोड़, तो 0.46 करोड़ हमको मिल जाएगा गारंटी का। गारंटी पढ़े हो ना यार पार्टनरशिप में, गारंटेड पार्टनर, हाँ सर समझ आ गया, समझ आ गया, ओके। और ये 1 करोड़ प्रीमियम जाएगा 0.1 करोड़, तो सर 5.5 जाएगा पॉइंट फोर सिक्स आएगा और पॉइंट वन करोड़ प्रीमियम का तो कितना कॉस्ट पड़ेगा, फाइव पॉइंट वन फोर करोड़ पड़ेगा। इंटरेस्ट रेट गारंटी, ये क्वेश्चन करके जाना भाई, ये क्वेश्चन आया नहीं है, आ सकता है तो ये क्वेश्चन करके जाओगे, ठीक है। फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट खत्म हो गया। मैंने पहले भी कहा था कि FRA में ही ज़्यादा टाइम लगेगा और FRA में ही ज़्यादा टाइम लग गया इंटरेस्ट रेट गारंटी। चले आगे, और आगे हम कर रहे हैं इंटरेस्ट रेट फ्यूचर स्वैप और फिर उसके बाद कैप्स वगैरह हो जाए। चलो जी आगे चले। यस सर, तो अब बात कर रहे हैं पार्ट नंबर टू जिसका नाम है interest rate future. Sir FRA में सबसे ज़्यादा टाइम लगना है, यस लगना था, लग चुका है। इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में एक ही क्वेश्चन है यार, लेकिन वो क्वेश्चन जान लेने वाला है तो वो भी मुझे समझाना ही पड़ेगा। Treasury bill, T bill future भी बोलते हैं इसको, समझना इतना से समझना, टाइम लग जाए तो लग जाए भाई, क्या दिक्कत है। ध्यान से सुनना बेटे। मान लो कोई पर्सन है और जो बोरो करना चाहता है, ठीक है, बोरो करना चाहता है, और कब बोरो करना चाहता है, आज नहीं, आज से तीन महीने बाद बोरो करना चाहता है, पैसा उधार लेना चाहता है। सर कितने पीरियड के लिए? मान लो आज से छः महीने के लिए। इट मीन्स कोई पर्सन है जो आज से तीन महीने बाद छः महीने के लिए पैसे उधार लेना चाहता है, तो क्या उसको डर है? यस। उसको डर किस बात का है सर? उसको इस बात का डर है कहीं रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ ना जाए, रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ ना जाए, ठीक। अब क्या किया जा सकता है? तो एक मैंने बताया फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट, FRA कर लो। FRA में किसी बैंक के पास जाइए, बात कर लीजिए, बढ़ेगा तो यार मैं जीतूंगा, कम हो गया तो आप जीत जाना, बात खत्म। दूसरा आप स्टॉक एक्सचेंज के पास चले जाइए, और आप कहाँ पहुंच गए? आप पहुंच गए स्टॉक एक्सचेंज के पास, और स्टॉक एक्सचेंज से आप बैटिंग कर रहे हैं, क्या ले रहे हैं? इंटरेस्ट रेट फ्यूचर, और किस रेट पे लिया? एट परसेंट, मान लो एट परसेंट। एट परसेंट का मतलब, एट परसेंट का मतलब कि हमने स्टॉक एक्सचेंज से बोल दिया कि स्टॉक एक्सचेंज अगर एट परसेंट से ऊपर गया, एट परसेंट से ऊपर, तो जो भी डिफरेंस है आप हमको दे देना, ठीक। सर मान लो मान लो एक लाख रुपए हमारा नोशनल अमाउंट हो गया, एक लाख रुपए हमको बोरो करना है और रेट हो गया दस परसेंट, तो एक लाख का दस परसेंट हमें बैंक वाले को कितना देना पड़ेगा? एक लाख का दस परसेंट कितना होता है? दस हज़ार, और दस हज़ार का छः महीने का कितना हो गया? हमें पाँच हज़ार रुपये बैंक को देना पड़ेगा। लेकिन इधर से कितना मिल जाएगा? दो परसेंट छः महीने का निकाल लो, एक लाख का दो परसेंट छः महीने, एक लाख का दो परसेंट हमें एक हज़ार रुपये मिल जाएगा। तो हमें कॉस्ट कितना पड़ा सर? हमको चार हज़ार रुपये ही कॉस्ट पड़ेगा। मतलब हमको कितना परसेंट? आठ परसेंट ही कॉस्ट पड़ेगा। यहाँ तक बात समझ में आई? ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो बेटे it means आपको लग रहा है कि रेट बढ़ने वाला है, आप किस साइड बैटिंग करोगे, अप साइड की down side? Sir up side batting करेंगे, बिल्कुल सही, रेट बढ़ने वाला तो अप साइड, और जो भी डिफरेंस है वो हमको मिल जाएगा। लेकिन एक समस्या है, सारी काम वही है। स्टॉक एक्सचेंज कहेगा कि हम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे तो बात ही नहीं करेंगे, टी बिल पर बात करेंगे। अब समझो, अब बेटे अब खेल है, अब बिल्कुल ध्यान से समझना पड़ेगा। सर टी बिल पर बात करेंगे मतलब ट्रेज, ट्रेजरी बिल समझते हो? मान लो ट्रेजरी बिल क्या होता है, आज से तीन माह बाद हमारा जो अनुमान है ट्रेजरी बिल ना, मान लो फेस वैल्यू है सौ रुपए, रिडीम्ड होता है सौ रुपए पे, मान लो six month treasury, three month treasury bill है तो फेस वैल्यू है सौ, और मान लो हमें इस ट्रेजरी बिल इश्यू करने पे गवर्नमेंट आठ परसेंट इंटरेस्ट देती है, तो वो जो ट्रेजरी बिल है वो कितने में इश्यू होगा? वो नाइन्टी टू में इश्यू होगा। It means treasury bill की आज से तीन माह बाद वैल्यू कितनी हो जाएगी? नाइन्टी टू। नाइन्टी टू का मतलब समझ रहे हो कि नाइन्टी टू में इश्यू होगा और हंड्रेड में रिडीम्ड हो जाएगा, तो कितना ब्याज मिल जाएगा? आठ परसेंट। और अगर रेट बढ़ता है तो ट्रेजरी बिल का वैल्यू बोलो क्या होगा, कम की ज़्यादा? टी बिल का वैल्यू नाइन्टी टू की जगह अब अगर रेट दस परसेंट होगा तो वो नाइन्टी टू में इश्यू नहीं होगा, वो कितने में इश्यू होगा सर? नब्बे रुपए में इश्यू होगा। ये बात मैं पहले भी समझा चुका हूँ, वो नब्बे रुपए में इश्यू होगा। इट मीन्स इंटरेस्ट ज़्यादा होगा तो टी बिल का जो इश्यू प्राइस है वो कम होगा। यहाँ तक बात समझ में आती है? ओके ओके। तो बेटे सीधी सीधी बात है, अगर मैं बोलूं, अगर मैं बोलूं रेट बढ़ेगा, अपसाइड बैटिंग, रेट बढ़ेगा मतलब ट्रेजरी बिल का वैल्यू क्या होगा? कम होगा, मतलब किस side? Down side batting. Sir समझाओ समझाओ, ये पूरी बात समझ में नहीं आई। बेटे समझा रहा हूँ, सुनो मेरी बात। मैं पहुंचा स्टॉक एक्सचेंज के पास, मैंने कहा सुनो स्टॉक एक्सचेंज, यही वाला स्टॉक एक्सचेंज ले लो, यही वाला स्टॉक एक्सचेंज।
ये मैं और ये बैंक जिससे मुझे लोन लेना है आज से तीन माह बाद। मैं स्टॉक एक्सचेंज के पास पहुंचा और मैंने कहा स्टॉक एक्सचेंज सुनो ना, रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ने वाला, मुझे बैटिंग करनी है। बोले उस पर हम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे बैटिंग नहीं करते, टी बिल की वैल्यू आज से तीन महीने बाद, आज से तीन महीने बाद टी बिल की वैल्यू नाइन्टी टू रुपीज़ है, नाइन्टी टू रुपीज़। बोलो बताओ कि ये कम होगा कि ज़्यादा होगा, लगा लो शर्त। आपको बैटिंग टी बिल पे करना, आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट में, हालांकि इसका मतलब है रेट ऑफ इंटरेस्ट है, इसका मतलब भी रेट ऑफ इंटरेस्ट है। मैंने कहा अब मैं, अब मैं सोच रहा हूँ मैं बैटिंग कर रहा हूँ किस पे, टी बिल पे। अब मैं सोच रहा हूँ इनवर्स रिलेशनशिप होता, थोड़ा सा सोचो, इसका मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ने के लिए बैटिंग कर रहा हूँ, मतलब टी बिल के गिरने के लिए, मतलब मैं कौन सा पोजीशन, शॉर्ट पोजीशन लेना चाहता हूँ, मैं सेल करना चाहता हूँ। मैंने कहा मैं बैटिंग करना हूँ और बैटिंग कर रहा हूँ short position, down side betting, इस पर डाउन साइड बैटिंग। मैं तैयार हो गया कि मैं डाउन साइड बैटिंग कर रहा हूँ, या फिर मैं क्या कर रहा हूँ, मैं शॉर्ट पोजीशन ले रहा हूँ, या क्या कर रहा हूँ, मैं सेल कर रहा हूँ फ्यूचर, एक ही बात है, ठीक है, ओके, हो गई बात, हो गई है, सब कुछ हो गया। ठीक आज तीन महीने बाद जो रेट था वो टी बिल का रेट कितना हो गया, नब्बे हो गया। क्या मैं जीत गया? यस, मैंने कहा था कि डाउन हो जाएगा और डाउन हो गया। बोलो कितने रुपए से जीता, दो रुपए से, या क्या बोलूं दो परसेंट से जीत गया। It means T bill मैंने सेल किया कितने में, नाइन्टी टू में, और उसको काटने के लिए क्या करोगे, बाय नाइन्टी, तो बोलो कितने का प्रॉफिट हो गया, दो रुपए का। प्रैक्टिस मैनुअल की लैंग्वेज है, अगर सीधा बोलूँ तो कितने रुपए से जीता, दो रुपए से। तो सामने वाला स्टॉक एक्सचेंज मुझे कितना दे देगा, मुझे दो परसेंट दे देगा। कितने का दो परसेंट दे देगा, एक लाख का दो परसेंट कितने महीने का, सिक्स मंथ का। एक लाख का दो परसेंट छः महीने का निकालो कितना हो जाएगा सर, एक हज़ार। तो सामने वाले से मुझे इधर कितना देना पड़ेगा, इधर कितना देना पड़ेगा सर, इधर तो पाँच हज़ार ही देना पड़ेगा, और इधर से कितना आ जाएगा एक हज़ार, तो टोटल कॉस्ट कितना पड़ेगा मुझे, चार हज़ार कॉस्ट पड़ेगा। ठीक, मैं बस आपसे ये बताना चाहता हूँ, बच्चे बड़े परेशान हैं इस क्वेश्चन के लिए, और ये क्वेश्चन अगर आपको लगेगा कि सर ये क्वेश्चन थोड़ा डिटेल में समझाते हुए डालिए, तो मैं पक्का इस क्वेश्चन को अपलोड कर दूंगा। ओके सर, यहाँ तक बात समझ में आई। इट मीन्स हमें पोजीशन कौन सा लेना है, लॉन्ग की शॉर्ट। आपको उल्टा सोचना पड़ेगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ना है, बढ़ने का, बढ़ने के लिए बैटिंग करना मतलब टी बिल के गिरने के लिए बैटिंग करना। एक चीज़ तो ये हो गई, थोड़ा फास्ट चल रहा हूँ अब, है ना। दूसरी चीज़ और समझाने की कोशिश कर रहा हूँ।
दूसरी चीज़ बिल्कुल ध्यान से समझ, बिल्कुल ध्यान से समझना बेटे, ये चीज़ काम की है। मैं तैयार हो गया, ये लो भाई, ये बैंक, इससे उधार कितने महीने के लिए ले? सिक्स मंथ के लिए। कितना रुपए? एक लाख रुपए, ठीक है। अच्छा, stock exchange, T bill, T bill की वैल्यू कितनी है? टी बिल के वैल्यू है नाइन्टी टू। और मैंने क्या किया, मैंने शॉर्ट पोजीशन लिया, मैंने कहा टी बिल कम हो जाएगा, मुझे क्या डर है रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा, मतलब टी बिल कम हो जाएगा, तो मैंने क्या किया, शॉर्ट पोजीशन लिया, ठीक है। और कितने पीरियड का लेना है सर, आ, कितने पीरियड का लेना चाहिए मुझे शॉर्ट पोजीशन में आपसे? सर सिक्स मंथ, तो मैं भी यहाँ तैयार हो गया, मैंने कहा सिक्स मंथ का चाहिए। अब स्टॉक एक्सचेंज बोलता है टी बिल जो है, टी बिल का वैल्यू सिक्स मंथ के लिए अवेलेबल ही नहीं है फ्यूचर, सिर्फ थ्री मंथ के लिए। मैंने कहा मुझे तो सिक्स मंथ के लिए चाहिए। बोले सिक्स मंथ के लिए नहीं है भाई, तीन महीने के लिए। मैंने कहा यार ये तो गड़बड़ है। अब सुनना बेटे ध्यान से। मैंने कहा यार मान लो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो गया, दस परसेंट, मतलब टी बिल की वैल्यू कितनी हो गई, नब्बे रुपये हो गई। नो डाउट कि मुझे इधर से कितना मिलेगा, दो परसेंट, और इधर मुझे कितना देना पड़ेगा, दो परसेंट। ठीक से सुनना, ठीक से, मुझे देना पड़ेगा एक लाख पे कितना परसेंट, दस परसेंट, कितने महीने का, छः महीने का। कितना आता, एक लाख का दस परसेंट, दस हज़ार छः महीने का मुझे देना पड़ेगा पाँच हज़ार। पर मुझे इधर से कितना मिलेगा और मुझे कितना मिलेगा जरा देखते हैं। मुझे मिलेगा एक लाख का कितना परसेंट, दो परसेंट, पर हम मुझे छः महीने का नहीं, मुझे तो तीन ही महीने का मिलेगा। तो एक लाख का दो percent into three by twelve, तो मुझे तो पाँच सौ रुपये ही मिलेगा, जो कि गलत है। मुझे तो एक हज़ार रुपये चाहिए जैसा इसमें हो रहा था। मैं स्टॉक एक्सचेंज से बोल रहा हूँ, स्टॉक एक्सचेंज जो पीरियड है वो थ्री मंथ क्यों, छः महीने क्यों नहीं कर रहे हो, क्यों आप तीन महीने बोले हमारे यहाँ तीन महीने की ही बैटिंग होती है। मैंने कहा मैं क्या करूँ, बोले कुछ भी करो। मैंने कहा एक काम कर सकता हूँ क्या, यहाँ तो एक लाख है पर यहाँ जो है यहाँ छः महीने का इंटरेस्ट है, जबकि आपके यहाँ तीन महीने का इंटरेस्ट मुझे मिलेगा। क्या मैं इस अमाउंट को डबल कर सकता हूँ? बोले हाँ, आप अमाउंट डबल कर लो। बात समझने की कोशिश कर रहे हो ना आप, अमाउंट को डबल करूंगा तो जो मुझे पाँच सौ मिलना था क्या वो एक हज़ार मिल जाएगा? यस, it means यहाँ इसको मैं क्या कर दूंगा, डबल कर दूंगा, टू कर दूंगा, या फिर मंथ को मैं क्या कर दूंगा, सिक्स कर दूंगा। हालांकि सिक्स मंथ का हो नहीं सकता, पर मैं मंथ को सिक्स कर रहा हूँ। बस मैं आपसे इतना बोल रहा हूँ, कि जितना एक्सपोजर है, एक लाख है तो एक लाख की जगह मुझे कितने पे बैटिंग करना पड़ेगा, दो लाख पे बैटिंग करना पड़ेगा। बाकी इस क्वेश्चन को मैंने डिटेल में समझाया, इसको इस इसके आगे क्वेश्चन करने वाले हैं, उस क्वेश्चन में ये सब कुछ है और उस क्वेश्चन को मैंने समझाया। तो आ जाते उसी क्वेश्चन पे आ जाते, तब बात समझ में आ जाएगी। पहले समझ लेते हैं इंटरेस्ट रेट फ्यूचर क्या है। इंटरेस्ट रेट फ्यूचर लिखा हुआ है, interest rate future means future contract on interest bearing securities, जिसको हम क्या बोलते हैं, ट्रेजरी बिल बोलते हैं। There is inverse relationship between rate of interest and interest bearing security. If rate of interest rise, interest का रेट बढ़ेगा तो इंटरेस्ट बेयरिंग जो टी बिल है वो क्या होगा, वो गिरेगा। T bill are issued at discount and redeemable at face value. तो इश्यू प्राइस क्या होता है, सौ minus interest rate. If we afraid of interest, अगर हमें डर है कि इंटरेस्ट बढ़ेगा, इसका मतलब टी बिल क्या होगा, गिरेगा। तो हमें कौन सा पोजीशन लेना चाहिए, शॉर्ट पोजीशन लेना चाहिए। ये क्वेश्चन है मैं जिसकी बात कर रहा हूँ, मैं फिर से बोल रहा हूँ, ये क्वेश्चन मैं स्पीड से एक बार जिसने किया है ना उसको सब कुछ याद आ जाएगा, जिसने किया ही नहीं है उसके होश उड़ जाएंगे। अगर ये क्वेश्चन डला होगा, मुझे नहीं लगता कि ये क्वेश्चन डला हो, पर अगर डला होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में पक्का डाल दूंगा। जिन्हें समझने में दिक्कत हो रही है वो वीडियो, इस क्वेश्चन का वीडियो डिटेल में देखेगा, अच्छे से देखेगा। पढ़ते हैं क्या लिखा है। लिखा Electra Spaces is consumer electronic wholesale, ठीक है। The business of the firm is highly seasonal in nature. In six month of a year firm के पास बहुत सारा पैसा रहता है छः महीने, और छः महीने क्रिसमस के समय, और छः महीने फर्म को कैश का प्रॉब्लम होता है, तो वो बोरोइंग करने का सोच रहा है, ये इस जो रिस्क है उसको कवर करने के लिए, ठीक है जी। और एक्सपेक्टेड है कि बोरो, वो बोरो करने वाले हैं पचास million entire period of slack season, मतलब इन अबाउट थ्री, आने वाले तीन महीने में, ये जीरो ये तीन, यहाँ वो बोरो करने वाले हैं छः महीने के लिए, तो थ्री इंटू नाइन हो गया। आने वाले तीन महीने में प्रॉब्लम जाने वाली है कैश की, तो तीन महीने बाद हम बोरो कर लेंगे, कितने पीरियड के लिए कर लेंगे, सिक्स मंथ के लिए कर लेंगे, ये बात बता रहा हूँ, ठीक है। और FRA का दे रखा quotation five point five point seven five, three into six F R A दिया, three into nine F R A दिया, ठीक है। ये वाला फ्यूचर वाला काम हमारा, ये वाला थ्री मंथ Euro 50,000 future contract maturing in a period 3 month is quoted at 90, ये टी बिल का प्राइस है 94.15, इसका मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना 5.85%। You are required to determine how a FRA shall be useful if the actual interest rate after 3 month turn out to be. हमारे लिए कौन सा काम का ये, क्या ये काम का है? नहीं। क्या ये काम का है? नहीं। क्या ये काम का है FRA के लिए? यस। तो FRA हम क्या कर रहे हैं, बाई कर रहे हैं, हमें ऐसा लग रहा है रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ने वाला है, तो कौन सा वाला रेट काम का? 5.9। FRA बाई कर रहा है मतलब सामने वाला बैंक बेचेगा। अगर 5.94 से ऊपर आएगा तो हम जीते, हमें मिलेगा डिफरेंस। अगर 5.94 से कम है तो सामने वाला जीता, FRA बैंक, हमें देना पड़ेगा। तो ये पूछा कि बताइए क्या होगा। वैसे तो देना क्या पड़ता है, present value of settlement, present value, लेकिन यहाँ पूरा की पूरा क्वेश्चन जो है हेजिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से है, तो मैं प्रेजेंट वैल्यू नहीं निकाल रहा हूँ। मैं फिर से बोल रहा हूँ, इस क्वेश्चन में भी मैं प्रेजेंट वैल्यू निकाल के काम कर सकता था, पर यहाँ बिना प्रेजेंट, यहाँ सीधा सीधा पे ऑफ में कब का दिखा रहा हूँ, लास्ट का दिखा रहा हूँ। सर इसको रटेंगे कैसे, FRA में सेटलमेंट को कैसे याद किया जाए? जब भी बोलेगा कि इफेक्ट नेट सेटलमेंट अमाउंट दिखाइए तो फिर हम प्रेजेंट वैल्यू निकाल के करेंगे, पर इस तरह से बोलेगा कि क्या किस तरह से आप हेज कर रहे हैं तो सीधा हम लास्ट का दिखाएंगे। ठीक है, तैयार हो? We have to borrow 50 million after 3 month for 6 month to hedge risk of interest rate rising. तो we buy करेंगे 5.94 पे, ये तो क्लियर हो गया। अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो जाए 5.4, तो हमको डिफरेंस क्या होगा, देना पड़ेगा कितना, 50 मिलियन 5.94 माइनस 4.5, कितने महीने का, 6 मंथ का, तो ये आ गया 3,60,000। ठीक, और हम बैंक को कितना देंगे, 50 लाख का 4.5 6 बाई ट्वेल्व, इतना बैंक को देंगे तो टोटल मिलाकर ये और ये इतना देना पड़ेगा, इतना जा रहा, तो टोटल हमको कॉस्ट कितना पड़ेगा, कॉस्ट हमको 5.94 ही पड़ेगा। बस यही हम समझाना चाह रहे हैं। अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट 6.5% है तो हमें आएगा कहाँ से आएगा, FRA बैंक से। FRA bank will pay 6.5 minus 5.9, 6 month का ब्याज हमको मिलेगा, और हम बैंकर जिससे खुद से उधार ले रहे हैं उसको देंगे 50 लाख का, 50 मिलियन का 6.5%, 6 महीने का देना पड़ेगा, इतना देना पड़ेगा, पर इतना FRA बैंक से मिल जाएगा, तो टोटल हमको इतना देना पड़ेगा। तो कॉस्ट किसी भी हालत में हमारा कितना पड़ेगा, 5.94% पड़ेगा। दिस इज FRA वाला सिस्टम। अब बात कर रहे हैं फ्यूचर वाला, अब ध्यान से समझना पड़ेगा बेटे। पहली बात, अपसाइड बैटिंग करो कि डाउनसाइड? सर बैटिंग किस में करना, बैटिंग तो बेटे टी बिल में करना है, ट्रेजरी बिल में। सर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा हमारा ये मानना है, बिल्कुल सही। सर इसका मतलब टी बिल की वैल्यू गिरेगी, तो हमें सर शॉर्ट पोजीशन, हमें सेल करना है, सेल करना है इंटरेस्ट रेट फ्यूचर कितने में, 94.15 में कर दिया सेल।
शॉर्ट पोजीशन कम होगा तो फायदा। अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट ये हो गया, मतलब टी बिल की वैल्यू कितनी होगी, सौ में से ये माइनस कर देते हैं, सौ minus four point five, ninety five point five हो गई और ninety four point one five. हम ये कह रहे थे अगर मैं, सुनना बेटे सुनोगे, सौ माइनस फोर पॉइंट फाइव तो ninety five point five, ninety four से हम क्या कह रहे थे, वैल्यू क्या होगी, गिरेगी, जबकि वैल्यू क्या होगी, बढ़ गई, तो यहाँ हमारा क्या हो गया सर, यहाँ हमारा लॉस हो गया। लेकिन अगर मैं इसकी बात करूँ, सौ माइनस सौ माइनस सिक्स पॉइंट फाइव, तो ये होगा नाइन्टी थ्री पॉइंट फाइव। आप क्या कह रहे थे, गिरेगा, और वाकई क्या गिर गया, यस, तो क्या हमारा यहाँ प्रॉफिट हो जाएगा, यस। बस कुछ भी नहीं है। बस यहाँ दिक्कत कहाँ जाएगी बच्चों को, दो जगह दिक्कत जाएगी बच्चों को, स्पीड से पढ़ा रहा हूँ उसके बावजूद भी दो जगह जाएगी। पहली जगह कहाँ जाएगी कि सर हमें सेल करना है इंटरेस्ट रेट फ्यूचर की बाय करना है, कोई शक ही नहीं, शॉर्ट पोजीशन लेना मतलब सेल करना। दूसरा कहाँ जाएगा, टोटल ये जो अवेलेबल है ये कितने मंथ का है बेटे, ये इंपॉर्टेंट लाइन है, थ्री मंथ का अवेलेबल है, थ्री मंथ, थ्री मंथ, जबकि हमको बैटिंग कितने मंथ के लिए करना, सिक्स मंथ। क्या करें, थ्री मंथ को सिक्स मंथ तो कर ही नहीं सकते, तो आपको फिगर ही तो डबल करना पड़ेगा, मतलब जो पचास हजार यूरो है उसको डबल करना पड़ेगा, एक लाख यूरो पे बैटिंग करना पड़ेगा, बाकी कुछ भी नहीं है इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में। कहानी लिखी हुई है afraid to interest rate rise, हमें डर है कि इंटरेस्ट रेट बढ़ने वाला है, इसका मतलब ट्रेजरी बिल गिरने वाला है, तो हम शॉर्ट पोजीशन लेंगे। शॉर्ट पोजीशन मतलब हम सेल करेंगे इंटरेस्ट रेट फ्यूचर थ्री मंथ में, कितने में, ninety four point one five. कितना नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट टोटल कितना चाहिए, पचास लाख। नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकाल लिया। यहाँ सिक्स बाय थ्री करने का पीछे फिगर को आपको डबल करना, पचास लाख को डबल करना है। डबल करना मतलब मैक्सिमम कॉन्ट्रैक्ट थ्री मंथ के लिए करना है, पर हमें तो पूरे छः महीने का ब्याज चाहिए ना, तो छः महीने का तो ब्याज मिलने से रहा, तो फिगर को ही हम डबल कर देते हैं, ठीक है। और एक कॉन्ट्रैक्ट कितने का है, पचास हज़ार यूरो, देख लोगे तो टोटल कॉन्ट्रैक्ट कितना हो जाएगा, दो हज़ार यूरो। सेल करेंगे। अगर एक्चुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो गया, फोर पॉइंट फाइव, तो सबसे पहले सेल कर किया नाइन्टी फोर और रेट कितना हो गया, तो आपको क्या हो गया, लॉस। लॉस निकाल लीजिए। पेमेंट ऑन इंटरेस्ट हमको देना पड़ेगा पचास हज़ार यूरो, दो हज़ार, एक कॉन्ट्रैक्ट में दो हज़ार है, लॉस कितने का, one point three five percent तीन महीने का इतना देना पड़ेगा, साथ में हमको लोन का भी इंटरेस्ट देना पड़ेगा, तो टोटल इतना जा रहा है। अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो गया, सिक्स पॉइंट फाइव, हमने इस पे बात किया था, जबकि बाय किया एफ आर, एफ आर आप समझ रहे हो ना, मैं बाय सेल बाय सिर्फ इसलिए लिख रहा हूं ताकि मैं पीएम से मैच करवा दूं। हालांकि मुझे ये दो फिगर दिख रहा है, बात खत्म। क्या डाउन हुआ? यस, और डाउन हुआ, मैंने शॉर्ट पोजीशन ले रखा, तो सीधा सीधा मेरा प्रॉफिट हो गया। प्रॉफिट निकाल लीजिए पचास हज़ार into two thousand into point six five into three by twelve, that's it. और यहाँ कितना हो गया, सीधा ये लोन देना पड़ेगा, तो ये आंसर आ गया। इस क्वेश्चन को फिर भी जिनको समझ में नहीं आया, जिसने कभी किया ही नहीं है, अगर इंटरेस्ट रेट फ्यूचर किया ही नहीं है, तो सर फिर तो आपको पूरा लेक्चर देखना पड़ेगा मेरा इंटरेस्ट रेट फ्यूचर। ठीक है, थोड़ा सा स्पीड अप बढ़ा दूं तो ज़्यादा अच्छा है, नहीं तो इसी में ज़्यादा टाइम निकल जाएगा। ये ख़त्म हो गया हमारा इंटरेस्ट रेट फ्यूचर। अब आ रहा है हम लोग पार्ट नंबर फोर, पार्ट नंबर थ्री यार, this is financial swap. Swap क्या होता है? स्वैप, स्वैप देखा जाए तो होता है अदला बदली, एक्सचेंज। समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, बड़ी सीधी सी चीज़ है और इसको मैं थोड़ा सा स्पीड से लेते हुए चलूँगा, क्योंकि स्वैप हो सकता है इंटरेस्ट रेट फ्यूचर आपको ना आता हो, पर स्वैप तो आपको आता ही है। देखो, एक रेट होता है फ्लोटिंग और एक होता है फिक्स। फ्लोटिंग रेट क्या चेंज होता है बार बार? हाँ, पर फिक्स रेट चेंज होता है कि नहीं? और मुझे ऐसा लग रहा है कि फ्लोटिंग रेट बढ़ेगा, फ्लोटिंग रेट बढ़ेगा, तो मैं क्या कर सकता हूँ? मैं क्या कर सकता हूँ, मैं पब्लिक में बॉन्ड्स इश्यू कर सकता हूँ। बॉन्ड्स इश्यू, मैं बॉन्ड्स इश्यू कर रहा हूँ पब्लिक में फ्लोटिंग रेट पर, फ्लोटिंग नहीं फिक्स रेट पर। मैंने बॉन्ड्स इश्यू किया फिक्स रेट पे, तो पब्लिक को मुझे क्या देना पड़ेगा? मुझे फिक्स रेट देना पड़ेगा, फिक्स्ड। पब्लिक को मुझे फिक्स देना पड़ेगा। और जो बॉन्ड्स इश्यू से पैसा आया उसको क्या कर दूंगा मैं? इन्वेस्ट कर दूंगा कहीं, और इन्वेस्ट करने पे जो आएगा इंटरेस्ट वो मुझे क्या आ जाएगा? फ्लोटिंग। फ्लोटिंग का मतलब क्या बोल दो, लाइबोर वगैरह। बात बड़ी सिंपल सी है। मुझे क्या लग रहा है, मुझे ऐसा लग, अगर मैं सु-, मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, स्वैप नहीं होता तो क्या होता? स्वैप नहीं होता तो हमारा एक ही रूल से हम कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे पब्लिक से पैसा उठाए और उसको इन्वेस्ट कर दे ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट से। कैसे पॉसिबल है? बड़ा सिंपल है। मुझे मालूम है कि फ्लोटिंग रेट जो लाइबोर का रेट है वो बढ़ेगा फ्यूचर में, तो मैं फिक्स रेट पे पब्लिक से पैसा उठाऊंगा और उसको इन्वेस्ट कर दूंगा और बदले में क्या आएगा? फ्लोटिंग आएगा। और अगर ये बढ़ेगा तो मुझे ज़्यादा मिलते जाएगा। That's it, बड़ा सिंपल है।
लेकिन बेटे ये सब काम करने में ट्रांजैक्शन कॉस्ट बहुत ज़्यादा लगता है, ट्रांजैक्शन कॉस्ट बहुत ज़्यादा। तो फिर क्या है, फिर कोई एक दूसरा जुगाड़ कर लिया, और दूसरा जुगाड़ मैंने ऐसे किया, मैंने सामने वाले से कहा चलो यार शर्त लगाते हैं, एक काम करना, आप मुझे क्या दे देना, लाइबोर, यहाँ लाइबोर ही मिल रहा था, और मैं आपको क्या दे दूंगा, फिक्स्ड। बात खत्म, शर्त लगा ली, आप मुझे दे देना लाइबोर, मैं आपको दे दूंगा फिक्स्ड। अगर यहाँ इसी क्वेश्चन की बात करो, मान लो दस परसेंट रहा फिक्स और बारह परसेंट रहा लाइबोर, तो मेरा कितने का, दो परसेंट का फायदा। बारह परसेंट इंटरेस्ट आएगा और मुझे दस ही देना पड़ेगा, तो कितने का फायदा, दो परसेंट का फायदा। पर यहाँ एक्चुअल में मुझे सारा काम करना पड़ेगा, बॉन्ड्स इश्यू करना पड़ेगा, एक्चुअल में ये सारा एक्चुअल में इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, जबकि यहाँ कुछ नहीं करना पड़ेगा। मान लो लाइबोर कितना हो गया बारह परसेंट और फिक्स कितना हो गया दस परसेंट, तो मैं आपको कितना परसेंट दूंगा दस, और मुझे मिलेगा कितना बारह। तो सीधा सीधा भाई आप दो परसेंट मुझे दे दो। क्या एक्चुअल में कुछ इन्वेस्टमेंट करना पड़ रहा, बोरोइंग करना, कुछ नहीं करना पड़ रहा, सीधा कितने ही परसेंट की कमाई हो गई, दो परसेंट की कमाई हो गई, मल्टीपल टाइम हो गई, हर छः छः महीने में चेंज होगा तो लगा दो शर्त, दो तीन साल के लिए लगा दीजिए, जैसे दो तीन साल के लिए इन्वेस्टमेंट हो रहा है वैसे दो तीन साल के लिए आप शर्त लगा लीजिए। This is swap. यहाँ नोशनल अमाउंट कि चलो यार पचास लाख पे शर्त लगी, आप मुझे लाइबोर देना मैं आपको फिक्स दूंगा, लग गई शर्त, और लाइबोर बढ़ेगा तो मुझे मिलेगा लाइबोर, लेकिन यहाँ आठ परसेंट हो गए, आठ परसेंट तो भाई फिर मुझे देना पड़ेगा, क्योंकि सुनो दस जाएगा आठ आएगा, इसका मतलब नेट हो सकता है कि यस मुझे तो दो परसेंट देना पड़ेगा। नेटिंग होती है, नेटिंग फीचर होता है इसमें स्वैप में, ठीक है। और क्या एक्चुअल प्रिंसिपल होता है? नहीं, notional principle. This is swap. इसी को प्लेन वेनिला स्वैप भी बोलते हैं, यही सब स्वैप होता है, ठीक है सर। आगे बढ़े सर, यस लिखा प्लेन वेनिला स्वैप या फाइनेंशियल स्वैप, पार्ट नंबर थ्री चल रहा है हमारा। Suppose a firm X Limited which expect six month interest rate for the next five year to keep on rising, बढ़ने वाला है। It can simply issue fixed rate bonds, वही कहानी बता रखा, दस परसेंट और प्रोसीड जो आएगा वो फ्लोटिंग रेट बैंक्स लाइव, सीधी सीधी बात है, लाइबोर आएगा फिक्स जाएगा, बचा हुआ हम कमा लेंगे, ये बारह परसेंट तो हम कितना कमाएंगे, दो percent. We can say this is multiple times betting on LIBOR. Bonds issue and bond buying involve legal, legal and operational problem, and this can be avoided simply entering into a financial swap with a swap bank. ये मैंने वही डायग्राम जो समझाया आपको, वही चीज़ आपको बता दिया है।
ये एग्जाम्पल लिया है, एग्जाम्पल चेक कर लो एक बार। नोशनल प्रिंसिपल कितना है, कितना ले लिया भाई, पचास लाख है कि पाँच सौ, पाँच सौ लाख। पीरियड कितना हो गया, six month. Rate of interest ten percent, एक एक ठीक है। X limited is fix rate payer, X limited fix देगा, एक्स लिमिटेड फिक्स देगा, रेट कितना है दस परसेंट, और बदले में क्या मिलेगा, लाइबोर। और ये पीरियड हो गया छः छः महीने के। मान लो लाइबोर का रेट कितना होगा इलेवन पॉइंट फाइव, तो यहाँ क्या आ जाएगा इलेवन पॉइंट फाइव। अब सोचो इलेवन पॉइंट फाइव आएगा, टेन जाएगा, मतलब हमें वन पॉइंट फाइव परसेंट मिल जाएगा एक्स लिमिटेड को। तो बस पचास लाख का, पाँच सौ लाख का one point five percent six month का किसको गेन हो रहा है, एक्स लिमिटेड को गेन होगा। अगर रेट कितना हो जाएगा नाइन परसेंट, तो यहाँ कितना हो गया नाइन, नाइन आएगा टेन जाएगा, एक परसेंट देना पड़ेगा भाई, और एक परसेंट चला जाएगा पच्चीस हज़ार। इस तरह से बैटिंग होते रहती है। इसी का नाम क्या होता है, स्वैप। बस आपको ये देखना है क्या आने वाला है क्या जाने वाला है, इसी पर आपको फोकस करना। The swap as discussed above a generic swap also known as plain vanilla swap. In such swap there are two lakhs होता है, एक वन लाख को फ्लोटिंग बोलते हैं और दूसरी लाख को फिक्स बोलते हैं। प्रिंसिपल अमाउंट कैसे होता है, नोशनल और नेटिंग फीचर होता है। ये क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है। Suppose a dealer quotes all in cost for a generic swap eight percent against six month LIBOR, ठीक है। नोशनल प्रिंसिपल कितना है, पांच lakh. Calculate semi annual fix payment, कुछ भी नहीं है, सेमी एनुअल फिक्स पेमेंट निकाल लो भाई, टाइम पास कर लिया। पांच लाख का आठ परसेंट छह महीने का, दिस इज फिक्स, कितना आ रहा है बीस हजार। Find the first floating rate payment for above if the six month period from effective date one eighty one days and the LIBOR कितना six. Find out the first floating rate payment. उसने अभी तक ये नहीं बताया है कि क्या दे रहा है क्या ले रहा है, उसने कहा फिक्स रेट के हिसाब से इंटरेस्ट का अमाउंट निकालो, निकाल लिया, टाइम पास। अब बोल रहा फ्लोटिंग के हिसाब से निकालो सिक्स परसेंट, लेकिन डेज कितना, डेज के हिसाब से कैलकुलेट करना वन एट्टी वन का, ठीक है। फ्लोटिंग रेट के हिसाब से पाँच लाख का छः percent one eighty one three sixty, बात खत्म। ये किसके हिसाब से है, फिक्स्ड, ये कैसे है, फ्लोटिंग। इन टू, अब if the settlement is net basis, net basis ही करते हैं, how much fix rate payer would pay. एक पार्टी है जो फिक्स रेट पे कर रही है, फिक्स रेट, ये फिक्स रेट पे हो रहा है, ये मान लो फिक्स रेट पे और ये फ्लोटिंग रिसीव हो रहा है, तो बीस हजार जा रहा है फिक्स वाला और फ्लोटिंग से आ रहा है पंद्रह हजार तिरासी, तो फिक्स वाले को तो देना पड़ेगा यार एक्स्ट्रा, बीस हजार माइनस चार हजार नौ सौ सत्रह रुपये देना पड़ेगा। खत्म क्वेश्चन। बच्चा क्वेश्चन था यार ये। आ गया। एक इस टाइप का भी स्वैप आता है, इसको टू पार्टी स्वैप बोलते हैं। अब मैं बहुत सारा तो नहीं करवा सकता कॉन्सेप्ट, सीधा ये क्वेश्चन करवा रहा हूँ, सीधा क्वेश्चन करवा रहा हूँ। लिखा कंपनी ए बी सी और एक्स वाई जेड। सुनो इन सब इसका वीडियो तो स्पेशली टू पार्टी स्वैप का तो वीडियो डला हुआ है डिस्क्रिप्शन में, तो अगर ज़्यादा दिक्कत होगी तो देख लेना। कंपनी ए बी सी और एक्स वाई जेड को लोन चाहिए, कितना? दो सौ मिलियन, ठीक है। इसमें क्या होता है थोड़ा बहुत याद दिला देना। टू पार्टी स्वैप में क्या हो रहा है, इसमें क्या हो रहा है, सुनो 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 सुनो। मान लो दो लोग हैं, राम जो कि यहाँ रहता है सर, कहाँ पर? रायपुर में, रायपुर में, राम रायपुर में, और श्याम कहाँ रहता है? दिल्ली में। अब राम को, ये मैंने आपको एग्जाम्पल करवाया हूँ सर, हाँ सर छोड़ो ना सर, इतना कहानी टाइम निकल जाएगा बहुत ज़्यादा, चलो ठीक है। अब देखो दो कंपनी बेटे ए बी सी और एक्स वाई जेड। जब ए बी सी जाती है अपनी बैंक, ए बी सी लिमिटेड को लोन चाहिए, कितना? डॉलर टू हंड्रेड मिलियन। जब ए बी सी लिमिटेड बैंक जाती है तो बैंक वाला उसको ऑफर कर, करता, बोलता फिक्स चाहिए कि फ्लोटिंग चाहिए? तो ए बी सी पूछता फिक्स का कितना, बोले बारह परसेंट, और फ्लोटिंग का कितना, बोले लाइबोर प्लस पॉइंट वन परसेंट, ठीक है। इसी तरह एक्स वाई जेड भी अपनी बैंक जाती है और एक्स वाई जेड से बोला जाता है भाई फिक्स का कितना, बोले थर्टीन पॉइंट फोर, और फ्लोटिंग पे इसको कितने में मिल रहा है, LIBOR plus point six. Sir X Y Z को तो महँगा पड़ रहा है, यस, उसका क्रेडिट रेटिंग खराब होगा, हो सकता। ओके सर, कौन सी बैंक, कौन सी कंपनी को ज्यादा फायदा दिख रहा है? एबीसी लिमिटेड को। चाहे वो फिक्स से ले तो भी फायदा है, चाहे वो फ्लोटिंग से ले तो भी फायदा। This is absolute advantage. Fix में भी उसको फायदा है, फ्लोटिंग में भी फायदा है, लेकिन किसको फायदा? एबीसी। अब मैं दूसरा लैंग्वेज पूछ रहा हूं, दूसरा फिक्स में भी फायदा, फ्लोटिंग में भी फायदा, पर फिक्स और फ्लोटिंग दोनों में से किसमें ज्यादा फायदा, दोनों का कंपैरिजन करके बताओ। इसमें कितने का फायदा है? वन पॉइंट फोर परसेंट फिक्स में, एबीसी को ही फायदा है, और एबीसी को ही फायदा है फ्लोटिंग में, पर कितने का फायदा? पॉइंट फाइव परसेंट, दिख रहा पॉइंट फाइव परसेंट। तो दोनों को अगर मैं कंपैरेटिव करूं फिक्स और फ्लोटिंग को, तो एबीसी को फायदा किसमें ज्यादा है, कंपैरेटिव एडवांटेज किसमें है? फिक्स में। एब्सोल्यूट एडवांटेज का मतलब एबीसी को फायदा है दोनों में, कंपैरेटिव दोनों का कंपैरिजन करोगे तो किसमें फायदा? फिक्स में ज्यादा फायदा इन कंपैरिजन टू फ्लोटिंग, यही मतलब होता है कंपैरेटिव एडवांटेज।
कंपनी एबीसी रिक्वायर, पर भाई साहब एबीसी को क्या चाहिए? एबीसी कहती है कि मुझे चाहिए फ्लोटिंग, इस रेट पे उधार लेना है, इस रेट पे, ओके। और एक्स वाई जेड क्या चाहता? एक्स वाई जेड चाहता फिक्स्ड। स्वैप डिजाइन करना है, बैंक इंटरमीडिएरी का काम करेगा, उसको कमीशन जाएगा पॉइंट वन परसेंट, और स्वैप दोनों के इक्वली अट्रैक्टिव है। बहुत ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जा सकता, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जा सकता, डिस्क्रिप्टिव चेक कर लीजिएगा। अ, इसमें क्या होता है, हमको जो चाहिए, फिर से बोल रहा हूँ, हमको जो चाहिए वो ना दिल, स्वैप तो तभी है। एबीसी को क्या चाहिए? फ्लोटिंग। अगर वो फ्लोटिंग में ही बोरो कर लेता है तो खेल खत्म, फिर काहे का स्वैप। एबीसी को क्या चाहिए? फ्लोटिंग, पर उससे फ्लोटिंग रेट पे बोरो मत करवाओ, उससे फिक्स रेट पे बोरो करवाओ और फिर स्वैप करवा दो। अल्टीमेटली हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है स्वैप करवाने का समझ रहा, हम एबीसी से ये बोल रहे हैं, एबीसी आप हमारे हिसाब से काम कीजिए, आपको जो rate of interest LIBOR plus point one percent जो है ना उससे भी कम पड़ेगा। और एक्स वाई जेड आप हमारे हिसाब से काम कीजिए, अगर हम नहीं होते, स्वैप नहीं होता तो आपको इंटरेस्ट पड़ता ना थर्टीन पॉइंट फोर परसेंट, उससे भी कम पड़ेगा। आप हमारे, हम स्वैप करवा रहे हैं, हमारे हिसाब से काम कीजिए। और हमारे हिसाब से क्या काम करना है, आप लाइबोर, आप फ्लोटिंग से उधार ना लेकर किससे उधार लीजिए, फिक्स, और आप फिक्स से उधार ना लेकर किससे उधार लीजिए, फ्लोटिंग। बस यही कॉन्सेप्ट था, ठीक है। तो ये सब मैंने लिख दिया। यहाँ लिखा ABC limited enjoy absolute advantage. Step number one क्या हो जाएगा, डिजाइन। इसमें लिखा है ABC limited enjoys absolute advantage in fix rate, ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं। Fix rate as well as floating rate, but a comparative advantage in fix rate, hence ABC limited should borrow at fix rate. सीधी सी बात है, मैं भी वही बोल रहा हूँ कि फिक्स रेट के हिसाब से उधार करो। और X Y Z should borrow at floating rate. हम एडवाइस दे रहे हैं कि सर जी मैं इंटरमीडिएरी हूँ, आप एबीसी, आप फ्लोटिंग के हिसाब से उधार मत लीजिए, आप फिक्स के हिसाब से उधार लीजिए, ठीक है। अब स्टेप नंबर टू हो गया calculation effective rate of interest. तो हम बोल रहे हैं टोटल रेट विदाउट स्वैप, अगर स्वैप नहीं होता तो, स्वैप नहीं होता तो भाई एबीसी आपको देना पड़ता लाइबोर प्लस पॉइंट वन और आपको देना पड़ता थर्टीन पॉइंट फोर, तो टोटल रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आ जाता, लाइबोर प्लस थर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट। पर स्वैप करने की वजह से जो कि आप फ्लोटिंग चाहते थे आपने फिक्स से लिया बारह परसेंट, और जो फिक्स चाहता था वो floating LIBOR plus point six percent, तो लाइबोर प्लस ट्वेल्व पॉइंट सिक्स परसेंट पड़ा। जो लाइबोर प्लस थर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट था वो पड़ा LIBOR plus point twelve point six percent. तो बोलो क्या आपको कॉस्ट कम पड़ा? यस, दोनों को मिलाकर कितना पड़ा, सिर्फ पॉइंट नाइन परसेंट का फायदा हो गया। कमीशन दे दो इंटरमीडिएरी को पॉइंट वन परसेंट, तो भी आपको गेन कितने का हो गया, पॉइंट एट परसेंट का। तो बताओ आपको कॉस्ट कितना पड़ा?
ए बी सी आप लाइबोर प्लस पॉइंट वन आपका डिजायर्ड बोरिंग था, उसमें से जो गेन हुआ था पॉइंट एट परसेंट उसका आधा आपको मिलेगा, तो आपको कॉस्ट कितना पड़ा, लाइबोर माइनस पॉइंट थ्री परसेंट। और एक्स वाई जेड आपको थर्टीन पॉइंट फोर परसेंट था, कॉस्ट माइनस कर दीजिए पॉइंट फोर परसेंट, तो भी आपको कितना पड़ा, थर्टीन परसेंट कॉस्ट पड़ा। That's it. Sir ये क्या चक्कर है बेटे, ये तो मैंने कहा ना समझा ही नहीं पाऊंगा, इम्पॉसिबल बात है, इसी को समझाने में मुझे दो घंटे लगेंगे। तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि मैं रिवीजन करवा रहा हूँ, मैं ये मान के चल रहा हूँ, ठीक है। तीसरा, अगर चाहते हो, ये आप जरूरी नहीं है, अगर टाइम वाइम है तो डायग्राम बना सकते हो। डायग्राम ऐसे बनेगा, A B C X Y Z लिख देना, बाहर वाले को कितना देना पड़ेगा बारह परसेंट, क्योंकि बारह परसेंट फिक्स के हिसाब से उधार लिए है, और यहाँ बैंक को कितना देना पड़ेगा L plus zero point six percent, ठीक है। अब बारह जा रहा तो एक काम करो, इंटरमीडिएट से बारह बुलवा लो, और इधर कितना जा रहा है एल प्लस पॉइंट सिक्स, तो इधर से बुलवा लो एल प्लस, ये कट गया पूरा पूरा। इसका इफेक्टिव कॉस्ट कितना आया था एल माइनस पॉइंट थ्री, तो ये चला जाएगा यहाँ L minus point five three, और यहाँ चला जाएगा, इसका इफेक्टिव कॉस्ट कितना आया थर्टीन, तो यहाँ चला जाएगा थर्टीन। इफेक्टिव कॉस्ट आ जाएगा inflow minus outflow, outflow minus inflow. जिन्होंने रिवीजन किया, जिन्होंने क्लास किया ना, उनको मालूम है कि मैंने किस हद तक करवाया हूँ। मैंने तो दो तीन पार्टी चार पार्टी कर करवाया हूँ, तो उस लेवल का आता नहीं है, ठीक ठीक है सर, आगे चल रहा है। एक ये क्वेश्चन भी है, देख लेते इसको। A incorporation and B incorporation intend to borrow, A incorporation borrow करना चाहते हैं डॉलर टू लाख और बी इनकॉर्पोरेशन बोरो करना चाहते हैं yen respectively for a time horizon of one year. Prevalent interest rate are as follows. A B C incorporation, अगर आप येन में लोन ले रहे हो पाँच परसेंट, डॉलर में नौ परसेंट, बी इनकॉर्पोरेशन आठ परसेंट, मतलब इसका क्रेडिट रेटिंग अच्छा है। ए इनकॉर्पोरेशन फायदे में, दोनों में फायदे में। ए इनकॉर्पोरेशन येन लोन में भी फायदे में है, डॉलर लोन में भी, पर डॉलर लोन की अपेक्षा येन लोन में कंपेरेटिव ज़्यादा फायदे में। एक्सचेंज रेट है डॉलर वन is equal to एक सौ बीस। They entered in a currency swap under which, बेटे सुनो, इसमें बोला है कि करेंसी स्वैप में एंटर कर रहा है और उसमें यह भी बता दिया कि क्या शर्त रहेगी। बोले B incorporation will pay A incorporation one percent over the yen loan interest rate which the latter will have to pay as a result of the agreed currency swap, whereas A incorporation will reimburse interest to B incorporation only to the extent of nine percent, keeping the exchange rate invariant. Exchange rate में कोई चेंज नहीं होगा, तो आपको ये सब आउटकम वगैरह निकाल के बताना। सुनना ध्यान से, हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी, ये जो बोला है ना यहाँ, बस वही वाला काम करना है। पहले तो देख लेते हैं लोन अमाउंट कितना है, डॉलर टू लाख इंटू वन ट्वेंटी, चौबीस लाख, ठीक है। अब यहाँ डिजाइन क्या लिखा, A incorporation enjoys absolute advantage in yen loan and dollar. इसको येन में भी फायदा, डॉलर में भी फायदा, बट ए इनकॉर्पोरेशन को कंपैरेटिव एडवांटेज येन लोन में ज्यादा है, hence A should yen B should borrow. A किस में बोरो करेगा, येन में, और बी किसमें बोरो करेगा, डॉलर, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट है ये डायग्राम, बस इसको अच्छे से समझना। हम्म, तो ए भाई साहब आपको क्या देना पड़ेगा, इंटरेस्ट। ये इनकॉर्पोरेशन बी इनकॉर्पोरेशन, मैं एक साल बाद का बता रहा हूँ। ए आपको क्या देना पड़ेगा, इंटरेस्ट, क्योंकि आपने येन में बोरो किया है तो येन इतना इसका पाँच परसेंट देना पड़ेगा। क्यों सर? क्योंकि अच्छे से देखो यहाँ रेट कितना है, पाँच परसेंट, तो कितना देना पड़ेगा, पाँच परसेंट देना पड़ेगा। येन एक सौ बीस लाख रुपए यहाँ देना पड़ेगा, बारह लाख या जो भी हो बैंक को देगा, यहाँ तक ठीक है। बी इनकॉर्पोरेशन आपने डॉलर में बोरो किया है तो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट डॉलर में बोरो करने का रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, दस परसेंट, तो आपको दस परसेंट इंटरेस्ट देना पड़ेगा, मतलब डॉलर कितना हो गया, ट्वेंटी थाउजेंड। यहाँ तक तो ठीक है। ये कितना देगा, येन में इंटरेस्ट देगा जिस भी बैंक से उधार लिया होगा, और ये किसमें पेमेंट करेगा, डॉलर में पेमेंट करेगा। यहाँ तक ठीक है। अब सुनना बेटे, अब, अब जो स्टोरी है वो ऐसी है, जो स्वैप में ये बात लिखा है, स्वैप कॉन्ट्रैक्ट में B incorporation will pay A incorporation one percent over the yen loan. B incorporation pay करेगा, बी इनकॉर्पोरेशन किसको, ए को, कितना, एक परसेंट ज्यादा, मतलब येन लोन कितना है, पाँच परसेंट, तो बी इनकॉर्पोरेशन कितना देगा, पाँच ही देगा, एक परसेंट ज्यादा छह परसेंट देगा। ये बात लिखी हुई है, यस, तो दे दो भाई इसका छह परसेंट, इतना येन इधर इसको मिलेगा, ठीक। और क्या लिखा हुआ है, और ए इनकॉर्पोरेशन कितना रिम्बर्स करेगा, नौ परसेंट। चलो भाई जो लिखा बस वो करना। तो ये भाई साहब कितना देगा, ये एरो गलत लगा हुआ है, ये लो, ये एरो इधर आएगा और ये वाला एरो इधर जाएगा, कितना यहाँ जाएगा डॉलर टू लाख का नौ परसेंट इधर जाएगा अठारह हजार, ठीक है। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं। अब इनफ्लो में अब देख लेते कितना कितना पड़ा। इफेक्टिव कॉस्ट, इफेक्टिव कॉस्ट कितना गया, एक तो अठारह हज़ार डॉलर गया, आया कितना सर, आया ये ना आया, कितना ये ना आया बस बता दो सर। देखो आया चौदह लाख चालीस हज़ार और गया है बारह लाख, तो डिफरेंस कितना, दो लाख चालीस हज़ार गया, ठीक है, आया चौदह चालीस गया बारह लाख, तो बचा कितना, दो लाख चालीस हज़ार गया है आपके पास। उसको कन्वर्ट करवा देते हैं एक्सचेंज से, तो एक सौ बीस, तो अठारह हज़ार माइनस दो हज़ार तो कितना, सोलह हज़ार इफेक्टिव कॉस्ट पड़ा, सोलह हज़ार। जबकि अगर स्वैप नहीं करवाते, स्वैप नहीं करवाते तो साहब आपको कितने के हिसाब से डॉलर, नौ परसेंट के हिसाब से तो अठारह हज़ार कॉस्ट पड़ता, और अभी कितना पड़ा सोलह हज़ार, तो आपको कितने डॉलर का फ़ायदा होगा, डॉलर टू थाउजेंड का फ़ायदा होगा। ठीक, इसकी बात कर लो, इसकी मैं इसको डॉलर में क्यों निकाला, क्योंकि ए इनकॉर्पोरेशन डॉलर में लोन लेना चाहता था, तो जो भी कैलकुलेशन होगा डॉलर में, यहाँ जो भी कैलकुलेशन वो किसमें होगा, येन में। तो चलो येन क्या हो रहा, देना पड़ रहा है, गया, पर डॉलर मेरे पास आया, पर बीस हज़ार गया, मतलब दो हज़ार डॉलर और गया एक्स्ट्रा, तो दो हज़ार को एक सौ बीस से कन्वर्ट कर लिया, तो कितना हो गया, इतना हो रहा है विथ स्वैप। अगर स्वैप नहीं करते तो आठ परसेंट के हिसाब से इतना देना पड़ता, तो स्वैप की वजह से मैंने कितना पैसा बचा लिया। क्या दोनों पार्टी को फायदा हो गया? यस, दोनों पार्टी को फायदा हो गया। इंटरमीडिएरी को अलग फायदा हुआ होगा, उसकी बात जाने दो। प्रैक्टिस मैनुअल में ऐसा इस तरह से नहीं बनाया है, प्रैक्टिस मैनुअल में पैराग्राफ वगैरह लिखा हुआ है, ठीक। This is the last question of swap, last question. जैसे लाइबोर होता ना, वैसे माइबोर वगैरह भी होता है, बस इसमें जो सेटलमेंट है वो भी फ्लोटिंग होता है, पर इसमें जो कंपा सेटलमेंट है या फिर मैं बोलूँ इसमें जो इंटरेस्ट होता है वो डेली कंपाउंडिंग बेसिस पे कैलकुलेट होता है। ख़त्म करते हैं। Derivative bank enter into a plain vanilla swap through overnight, इसको ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप भी बोलते हैं, ऑन ए प्रिंसिपल कितना, दस crore, and agree to receive MIBOR. Derivative bank है, रिसीव कर रही है माइबोर, तो देती कितना होगी, फिक्स स्वैप बैंक के साथ fix payment on the the swap was entered into Monday second August 2010 and commence on third August 2010, run for a period of seven days, और सेवन डेज का रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया है। If derivative bank receive तीन सौ सत्रह net on settlement, calculate fix rate and, ठीक है, मेरी बात समझने की कोशिश करना। हमको मालूम है फिक्स क्या होगा, फिक्स जाएगा, आ क्या आ रहा है, माइबोर आ रहा है, तो कुछ नहीं करना है, पहले रेट ऑफ इंटरेस्ट तो निकालते हैं, ये निकल गया, ये निकल गया, तो ये तो पता लग जाएगा कौन किसको देने वाला है, एग्री। तो पहले इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट, इंटरेस्ट का अमाउंट निकालते हैं, स्टार्ट करें। पहले दिन का रेट कितना आएगा, सेवन पॉइंट सेवन परसेंट, तो एक दिन का दस lakh into seven point seven percent, एक दिन का इंटरेस्ट कितना आ गया ये।
अगले दिन जो इंटरेस्ट लगेगा वो 10 लाख प्लस 21233 मिलाकर इंटरेस्ट पर interest, daily compounding. Okay sir, उसका 8.15, तो ये आ गया। फिर उसके अगले दिन ये वाला पिछला वाला सब इंटरेस्ट जुड़ते जाएगा और इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट लगते जाएगा। फिर फ्राइडे को, सैटरडे को 2 दिन का लगेगा क्योंकि संडे की छुट्टी है, तो सैटरडे और संडे को 2 दिन का एक साथ इंटरेस्ट लग जाएगा, तो ये आ गया। और फिर मंडे, तो टोटल मिलाकर इंटरेस्ट आ गया इतना। किसके हिसाब से इंटरेस्ट आया? फ्लोटिंग, माइबोर के हिसाब से। अब सुनना ध्यान से मेरी बात, ध्यान से। आ रहा है इतना, जा कितना आ रहा है यही तो पता करना। अब सुनो यहाँ क्या लिखा है, ये line important. Derivative bank receive, receive कर रहा है 317, मतलब इस बैंक को क्या फायदा है? यस 317। और फायदा कब होगा? जब फ्लोटिंग कम होगा। भाई जो आ रहा है, आ रहा है वो ज्यादा होना चाहिए और जो जा रहा है वो कम होना चाहिए। जो आ रहा है वो तो मुझे पता है, तो जो जा रहा है उसमें से 317 कम कर लेते हैं। बात समझने, 317 का फायदा कैसे दिखेगा? आने वाला ज्यादा होना चाहिए और जाने वाला कम होना चाहिए, तभी इसको फायदा। तो ये तो हमको मालूम है, तो दूसरे में से इसमें से 317 माइनस कर दो तो ये फिक्स रेट निकल जाएगा। तो बस खत्म बात। ये कौन सा रेट है? फ्लोटिंग, और ये कौन सा है? फिक्स। ये इंटरेस्ट फ्लोटिंग के हिसाब से, ये इंटरेस्ट फिक्स के हिसाब से क्या रेट निकल सकता है? यस, चलो रेट निकाल लेते हैं। इतना फिक्स, इतने पे 100, 7 दिन का 365 दिन, कितना परसेंट? 8% per annum rate of interest. और इंटरेस्ट दोनों लेग के लिए माइबोर में इंटरेस्ट इतना और फिक्स में इंटरेस्ट इतना। स्वैप खत्म। आगे पढ़ रहे हैं हम लोग कैप, कॉलर एंड फ्लोर। बस स्पीड से काम हो रहा है, बस ये मान के चलना कि रिवीजन चल रहा है, ठीक है। चलो तो cap, collar and floor start करते हैं हम लोग। अब बात हो रही है बेटे cap, collar and floor, part number last खत्म। इसके बाद part number 4 cap, collar, collar तो बाद में, कैप, फ्लोर और कॉलर। कैप किसके जैसा होता है? Call option. फ्लोर किसके जैसा? पुट ऑप्शन। और कॉलर मैं समझाऊंगा, सुनना ध्यान से। FRA, स्वैप वगैरह के अलावा ये भी एक ऑप्शन, ऑप्शन की तरह होता है। सर क्या होता है?
कॉल ऑप्शन कब खरीदते? जब हमको ऐसा लगता है कि रेट बढ़ जाएगा। बस यहाँ वहाँ किसका लगता था? वहाँ लगता था हम लोगों को शेयर, स्टॉक वगैरह का। यहाँ हमें ऐसा लग रहा है रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा, बढ़ेगा तो हम कैप खरीदते हैं। अगर हमें लग रहा है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा, रेट बढ़ेगा तो क्या खरीदोगे? कैप खरीदोगे। रेट बढ़ जाएगा तो मुझे पे ऑफ मिलेगा, ठीक है। फ्लोर क्या है? फ्लोर मतलब पुट ऑप्शन। हमें क्या लग रहा है? रेट कम होगा, और रेट कम होगा तो हम एक्सरसाइज करेंगे। रेट बढ़ेगा तो हम एक्सरसाइज करेंगे, दिस इज कैप. रेट कम होगा तो एक्सरसाइज करेंगे, जिसको क्या बोलते हैं? फ्लोर। बस यहां बात है रेट ऑफ इंटरेस्ट की। इसको वहां बोला जाता था कॉल ऑप्शन, इसको बोलते थे पुट ऑप्शन। कॉलर क्या? कॉलर एक स्ट्रेटजी है। अब स्ट्रेटजी क्या है सुनना ध्यान से। कॉलर में होता क्या, हम कैप खरीदते हैं, हम कैप खरीदते हैं कि रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा, खरीद लिया कैप, ओके, हमारा डर खत्म, रेट पर हमको एक बात है कि यार रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा तो बदले में क्या देना पड़ता है? प्रीमियम तो देना पड़ेगा, यहाँ प्रीमियम लगेगा। पर हमको जो प्रीमियम लगेगा, हमको जो प्रीमियम लगेगा उसकी रिकवरी तो करना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, फ्लोर बेच देते हैं, फ्लोर बेच देते हैं, मतलब सामने वाला एक्सरसाइज करेगा अगर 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 रेट कम हो जाएगा तो सामने वाला एक्सरसाइज कर लेगा, तो मेरे मुझे जेब से देना। This is collar strategy. Collar strategy में हम कैप बाय करेंगे, फ्लोर सेल करेंगे। कैप बाय करने पे प्रीमियम जाएगा, फ्लोर सेल करने से प्रीमियम आएगा, ठीक। उस प्रीमियम को रिकवरी के लिए हम ये सारा काम करते हैं, ठीक है। ठीक है सर, बात समझ में आ रही है। कैप कब एक्सरसाइज होगा? जब रेट बढ़ेगा। फ्लोर कब एक्सरसाइज होगा? जब रेट गिरेगा। और सामने वाला फ्लोर कब एक्सरसाइज करेगा सर? जब रेट गिरेगा। बात खत्म करो सर जी, ठीक है। तो थोड़ी बहुत कहानी लिखवा रखा। अगर फर्म बोरो फ्लोटिंग रेट, फर्म ने बोरो किया किस रेट पर? फ्लोटिंग रेट पर। सिंपल सी बात है, बोरो किए हो तो डर है, और डर किस बात का? कि रेट बढ़ ना जाए। और फर्म क्या कर सकता है? Interest Rate Cap बाय कर सकता है। किस चीज के लिए? प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। अगर मैं दूसरे शब्दों में बोलूं तो इन्वेस्टर को लगता है कि इंटरेस्ट रेट राइज होगा फ्यूचर में, तो वो क्या कर सकता है? कैप खरीद सकता है, लेकिन प्रीमियम आपको देना पड़ता है, एडवांस में ही देना पड़ता है।
ठीक है जी। अगर आपने इन्वेस्ट कर रखा फ्लोटिंग रेट पे, इन्वेस्ट करने वाले फ्लोटिंग रेट पे, तो डर किस बात का सर? इंटरेस्ट रेट कम ना हो जाए। तो कम ना हो जाए तो आप क्या कर सकते हो? प्रोटेक्ट करना चाहते हो रिस्क को, तो आप क्या कर सकते हो? आपको एक्सपेक्टेशन है कि इंटरेस्ट रेट कम होने वाला, तो आप फ्लोर को क्या कर सकते हो? बाय कर सकते हो फ्लोर को। कॉलर क्या है? Interest rate collar is a combination of combination of cap and floor, combination है। अगर हमें लगता है कि रेट राइज होगा तो हमने कैप खरीद लेते हैं हायर एक्सरसाइज प्राइस पे। अब ये, ये थोड़ा सा याद करने में, हायर एक्सरसाइज पर अब प्रीमियम पे कर देते, इन ऑर्डर टू कवर करना है प्रीमियम का, तो आप सेल कर देते हो किसको? फ्लोर को, लोअर एक्सरसाइज प्राइस पे। सर ये हायर और लोअर का लॉजिक क्या है? लॉजिक अभी मैं समझा नहीं सकता, पर अभी इतना ये समझ लो, हायर और लोअर याद ना भी रखो तो कैप खरीदना है, फ्लोर बेचना है। दिस इज कॉलर हो गया, ठीक सर। क्वेश्चन आगे बढ़े हम लोग। दो टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, स्पेकुलेशन और हेजर्स। स्पेकुलेशन है ही नहीं, स्पेकुलेशन जिन्होंने मेरी क्लास किया उनको स्पेकुलेशन है, उन्होंने किया होगा। अगर हमारे कोर्स की बात करूं, प्रैक्टिस मैनुअल जिसको मैं बेस मान के चल रहा हूं, सिर्फ हेजर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से कैप कॉलर स्ट्रेटजी है, नहीं तो नहीं है। तो मैं हेजर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से समझाऊंगा। चलो देखते हैं क्या लिखा है। लिखा X Y Z incorporation issues a pound 10 million floating rate loan on 1 July 2013। यहां बड़ी दिक्कत है बच्चों को। इश्यू, इश्यू का मतलब लोन दे रहा है कि लोन ले रहा है? सर इश्यू का मतलब लोन दे रहा है, कैसी बात कर रहे हो? बॉन्ड्स इश्यू करते हैं, बॉन्ड्स इश्यू कर रहे हैं, इसका मतलब हम लोन ले रहे हैं लोगों से। इश्यू का मतलब क्या? X Y Z incorporation issues a pound 10 million floating rate loan. Issues का मतलब बच्चे यहाँ कंफ्यूज है, अगर यहाँ कंफ्यूज है तो बेटे यहाँ पढ़ो। Point number effective interest paid बोला, पैड क्या अब यहाँ से तो समझ सकते हो ना, वैसे तो यहीं से समझ में आ जाना चाहिए, पर फिर भी समझ डाउट हो रहा है तो यहाँ देखो इफेक्टिव इंटरेस्ट पैड, पैड कब करोगे? जब लोन लोगे तभी तो पैड करोगे। ओके सर ठीक है, तो सर जी हमने लोन लिया है, बॉन्ड्स इश्यू किया है, कितने मिलियन का? 10 मिलियंस का फ्लोटिंग रेट लोन फर्स्ट जुलाई को, और हर छः छः माह में रेट चेंज होता है, और किस रेट पर ले, ले रखा है? LIBOR plus 50 basis points. Basis point मतलब आपको समझ में आता अच्छे से, 50 बेसिस पॉइंट मतलब 0.5%। लाइबोर जितना भी होगा उसका 0.5% हमको इंटरेस्ट देना पड़ेगा, लाइबोर प्लस 0.5।
एक्स वाई जेड ने स्ट्रेटेजी कौन सी है? कॉलर स्ट्रेटेजी है। कॉलर स्ट्रेटेजी होता क्या है ना भी बताए तो हमें समझ में आ जाना चाहिए, पर बताया है कि हम सेल करेंगे फ्लोर, बाय करेंगे cap. X Y Z buy the 3 years cap and sell 3 year 4 as per the following details. Principal 10 millions है, principal amount, reference rate 6 month LIBOR, strike price, ये काम की चीज़ है। 4% फॉर फ्लोर, 4% से नीचे जाएगा तो सामने वाला एक्सरसाइज करेगा, 7% से ऊपर जाएगा तो हम एक्सरसाइज करेंगे, 7% से ऊपर जाएगा तो हम एक्सरसाइज, 4% से नीचे जाएगा तो सामने वाला एक्सरसाइज। प्रीमियम जाएगा भी, प्रीमियम आएगा भी, तो दोनों सेट ऑफ हो गए बता रहा है, तो ये zero. Since premium paid for cap is equal to premium received for floor. Effective interest paid out at each reset period, effective interest निकालना है और ये डेट दे दिया और बोले ये ये इंटरेस्ट हो गया। स्टार्ट कहाँ से हो रहा? फर्स्ट जुलाई, फर्स्ट जुलाई से 31/12। ये सॉल्यूशन है, पता लगा ये क्वेश्चन ही खत्म हो गया भैया, क्वेश्चन यहाँ ये सॉल्यूशन है। और मैंने कहाँ से, मैंने प्रैक्टिस मैनुअल से, प्रैक्टिस मैनुअल ने मालूम है पहले प्रैक्टिस मैनुअल में गलत, अगर किसी के पास ओल्ड प्रैक्टिस मैनुअल है सर तो बेकार के क्वेश्चंस मुझसे मत कहना कि सर ये आंसर नहीं आ रहा, और प्रैक्टिस मैनुअल में इस क्वेश्चन को चेंज कर दिया गया। फिर से इंपॉर्टेंट बात, अगर आपके पास प्रैक्टिस मैनुअल पुरानी वाली है जिसमें यहाँ शायद रेट 7% होगा, यहाँ 7% होगा, अब मुझे इतना भी याद नहीं है यार, यहाँ 7% वगैरह, अगर ऐसा है यहाँ 3.25% है तो प्लीज़ इसको देखकर चेंज कर लो। पीएम ने चेंज कर लिया। और जिन्होंने मुझसे लेक्चर पढ़ा है, पहले मुझसे पढ़ा हुआ है जिन्होंने, उन्होंने मैंने लेक्चर में बोला भी था कि पीएम यहाँ गलती कर रहा है कॉन्सेप्ट्स वगैरह में, पता नहीं आप, आपको छोड़ो अभी हम भूल जाओ पिछला क्या, ठीक है सर। तो 1 जुलाई से 31/12, ठीक, छः छः महीने में, ये छः छः महीने में दिया है, ठीक। और रेट यही वाला लिख दिया है, कितना परसेंट, छः परसेंट, छः परसेंट, साढ़े सात परसेंट, पाँच परसेंट, चार percent, three point seven and four point two. कितना दिन, अब दिन काउंट है। मैं तो यहाँ भाई अगर मैं, मुझे पता नहीं होता तो मैं सिक्स सिक्स मंथ ले लेता, पर उन्होंने दिन काउंट किया, बोले यहाँ से यहाँ तक कितना दिन है, 184, 180, यहाँ से यहाँ तक 184। आप देख लेना भाई, दिन विन गिनना आपको आता है। सवाल ये है कि मैंने जो बॉन्ड्स इश्यू किया, मैंने जो लोन इश्यू किया, उस पर मुझे इंटरेस्ट कितना देना पड़ेगा, उस पर मुझे इंटरेस्ट कितना देना पड़ेगा, फिर से बोल रहा हूँ, मुझे देना पड़ेगा, अगर रेट होगा लाइबोर 6% तो मुझे बैंकर को कितना इंटरेस्ट देना पड़ेगा जिससे मैंने लोन लिया है, या बॉन्ड्स वाले पे कितना इंटरेस्ट देना पड़ेगा। मुझे देना पड़ेगा 10 मिलियंस पर 6.5% इंटरेस्ट, तो 6.5 लाइबोर प्लस 0.5%, तो इंटरेस्ट 6.5% 184 एक बार कैलकुलेट करके देखता हूँ कितने पे, 10 मिलियन, 10 तीन जीरो तीन जीरो का 6.5% इंटू कितना दिन, 184 डिवाइडेड बाय 365, 327671, हाँ सही है। ये इंटरेस्ट, ओके सर, ये इंटरेस्ट किसको देना है भाई, बैंकर्स को। वो लिखा भी इंटरेस्ट पेमेंट लाइबोर प्लस 0.5%, साढ़े सात परसेंट ठीक है, पाँच परसेंट ठीक है, चार परसेंट ठीक है, ये इंटरेस्ट आ गया, बोले ये टोटल है, इंटरेस्ट हो गया। ये यहाँ का है 1096 टोटल डेज, ठीक है, ठीक है, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं। अब हमें ये देखना कैप एक्सरसाइज होगा कि नहीं होगा, फ्लोर एक्सरसाइज होगा कि नहीं होगा। फ्लोर कब एक्सरसाइज होगा, जब 4% से नीचे, कैप कब एक्सरसाइज होगा, 7 से ऊपर। 6% क्या कैप एक्सरसाइज होगा, नहीं। क्या फ्लोर एक्सरसाइज होगा, नहीं। लैप्स लैप्स 7.5% क्या कैप एक्सरसाइज हो जाएगा, यस। और कैप एक्सरसाइज, कैप हमने खरीदा तो हमें पे ऑफ मिलेगा कितना, 7 और साढ़े सात, पॉइंट फाइव परसेंट का पे ऑफ मिल जाएगा। हिसाब किताब करते हैं, 10 मिलियंस का पॉइंट फाइव परसेंट इंटू दिन कितना है, 181 डिवाइडेड बाय 365, हमको मिला 24795। तो नो डाउट हमें तो यहाँ इतना देना पड़ रहा है, पर यहाँ हमें देना पड़ रहा है डिफरेंस तो हमको मिल गया, तो हमें इफेक्टिव कितना पड़ा, 396 712 माइनस हमें मिल गया, पे ऑफ मिला होगा हमको, कितना कैप रिसिप्ट हो गया, 24795, तो हमें मिला 371917, 371917, ठीक। 5% पे क्या कैप एक्सरसाइज होगा, नहीं, 7 से ऊपर नहीं गया, ना फ्लोर ना कैप ना फ्लोर। हाँ, यहाँ फ्लोर एक्सरसाइज कर लेगा सामने वाला, तो मुझे पे ऑफ देना पड़ेगा कितना, four minus three point seven five, four minus three point seven five into ten millions into कितना दिन, 184 डिवाइडेड बाय 365, मुझे देना पड़ेगा 12603 थ्रू, और ये तो देना ही देना है, तो ये दोनों प्लस हो जाएगा, तो ये आ गया इतना, ठीक। और 4.25 ना कैप ना फ्लोर, ठीक है, यहाँ तक। तो टोटल मुझे कितना देना पड़ा, ये इसका टोटल है ना, मुझे देना पड़ा सोलह लाख छब्बीस हजार चौरानवे, नाइन्टी फोर। कितने दिन का, 1096। उसने बोला इफेक्टिव इंटरेस्ट पेड निकालना, तो पर एनम बेसिस पर निकाल कर बता देते हैं। तो पर एनम बेसिस पे कैसे निकलेगा, मुझे देना पड़ा है डिवाइडेड बाय, ये आंसर ही है, छपा नहीं है यहाँ, 10 मिलियंस कितने दिन का है? 1096। मुझे कितना दिन का निकालना? 365, परसेंटेज में निकालना, इसलिए into 100। Effective annual interest rate निकाल रहा हूँ, 1626094 divided by 10 million into 365 divided by 1096 into 100। ये आ गया सर 5.42, 5.42% अप्रॉक्स पर एनम। तो ये एक क्वेश्चन था। और एक क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन खत्म। लिखा है X Y Z limited borrow, ठीक है भाई, हेजिंग करोगे मतलब 15 million of 6 month, LIBOR plus 10%, ठीक है, फॉर ए पीरियड ऑफ 24 मंथ, 24 मंथ, ठीक है, हमने बोरो किया है किस रेट पर, लाइबोर प्लस 10%, ठीक है, दे देंगे। तो कंपनी एंटिसिपेट की राइज, लाइबोर बढ़ेगा, ठीक है, hence propose to buy a cap option from its banker. Strike price कितना, 8% के हिसाब से आपने कैप ऑप्शन खरीद लिया और लमसम प्रीमियम आपको देना पड़ा 1%, 24 महीने का, 2 साल का मुझे कितना प्रीमियम देना पड़ रहा है, 1% for the entire reset periods and the fix rate of interest कितना, 7% पर है। Actual position of LIBOR during the forthcoming reset period, 3 reset period की इंफॉर्मेशन नहीं है, चौथी की नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं। You are required to show how far interest rate risk is hedged through cap option. इसमें इफेक्टिव इंटरेस्ट नहीं पूछा, वो पूछ के आ रहा, वो पूछ रहा है कि ये मत बताओ क्या है इफेक्टिव, पिछले क्वेश्चन में इफेक्टिव, इसमें ये पूछ रहा है कि कैप ऑप्शन खरीदने की वजह से आपने किस हद तक फायदा, मतलब रिस्क बचा लिया, किस हद तक, ठीक है। For calculation work out figures at each stage up to 4 decimal point and amount nearest to pound, it should be part of working notes. पहली बात प्रीमियम का कैलकुलेशन, लमसम प्रीमियम कितना दे रहा है, 150, ये 15 मिलियन, और कितना परसेंट, 1%, तो टोटल कितना प्रीमियम गया, 1,50,000 पाउंड। अब सवाल ये है, ये रिसेट पीरियड हर छः छः माह में यहाँ एक्सरसाइज होगा कि नहीं होगा देखना पड़ेगा। फिर हम प्रीमियम माइनस करते थे तो फिर हम नेट पे ऑफ निकालते थे, फिर प्रीमियम माइनस करते थे और नेट पे ऑफ निकालते थे। सवाल ये है कि प्रीमियम हर छः छः माह में हम नहीं दे रहे, हमने एक साथ दे दिया, तो फिर वही तो बात है कि यार प्रीमियम एक साथ दे दिया तो उसको 4 पार्ट में बांटना पड़ेगा, यहाँ थोड़ा सा, यहाँ थोड़ा सा, यहाँ थोड़ा सा, यहाँ थोड़ा सा लिखना पड़ेगा ना 4 पार्ट में। पर प्रेजेंट वैल्यू को भी इग्नोर नहीं कर सकते, तो आपको प्रेजेंट वैल्यू भी देखना पड़ेगा। तो वही हम 7% है फिक्स, तो 6 महीने का कितना होगा, 3.5%। 3.5% के हिसाब से हम प्रीमियम को एमोर्टाइज करने की कोशिश करेंगे। समझा रहा हूँ, टोटल प्रीमियम कितना देना है, 1,50,000, तो इस एक लाख पचास हज़ार का पहला रिसेट पीरियड, दूसरा रिसेट पीरियड, तीसरा रिसेट पीरियड, चौथा, हम ये मान के चल रहा है कि हर बार जो एमोर्टाइज कर रहा है उसको एक्स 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 एक्स, हर बार एक्स एक्स है, बस फैक्टर आपको अलग है। फैक्टर कितने के हिसाब से देखना पड़ेगा, साढ़े तीन परसेंट के हिसाब से फैक्टर चेक कर लेते हैं। One divided by one point zero three five, तो पहला आ गया पॉइंट नाइन सिक्स सिक्स, चार डिजिट तक ले लिया था मैंने, फिर काट दिया तीन डिजिट पीएम के हिसाब से मिलाने की कोशिश कर रहा हूँ, फिर पॉइंट नाइन थ्री थ्री, फिर नाइन जीरो वन, फिर कितने परसेंट के हिसाब से वन पॉइंट जीरो थ्री फाइव। किसी को याद है कुछ लीजिंग वगैरह करते थे, ओल्ड सिलेबस वाले बच्चे याद करो। हाँ सर, एंड लीज रेंट निकालते थे तो डिवाइड करते थे प्रेजेंट वैल्यू एन्युइटी फैक्टर से। यस, इक्वल लीज रेंट निकालते थे ना, बस यहाँ इक्वल क्या कर रहे हैं आप, इक्वल प्रीमियम का अमाउंट निकाल रहे हैं, निकाल लिया, फैक्टर से क्यूमुलेटिव फैक्टर से डिवाइड कर दिया तो आंसर कितना आ गया फोर जीरो एट सिक्स वन। बस इतना प्रीमियम हम माइनस करेंगे। अब सुनो, सोच के बताना, पहला रिसेट पीरियड कितना हो गया लायबल, नौ परसेंट, मतलब क्या स्ट्राइक प्राइस से ज़्यादा हो गया? यस, कितना परसेंट से ज़्यादा हो गया, एक परसेंट, एक परसेंट से ज़्यादा, तो मुझे एक परसेंट एडिशनल मुझे इंटरेस्ट देना पड़ेगा बैंकर को, नो डाउट एक परसेंट देना पड़ेगा, पर वो एक परसेंट मुझे मिल तो जाएगा क्योंकि मैं एक्सरसाइज कर लूँगा कैप, जितना जाएगा उतना मैं एक्सरसाइज कर लूँगा। वही चीज़ यहाँ बताने की कोशिश किया जा रहा है। Additional net payment received from bank, अब सुनना ध्यान से, तीन रिसेट पीरियड दे रखा है, additional interest due to rise in interest rate seventy five thousand, ये सेवेंटी फाइव थाउजेंड आया कहाँ से, <clears throat> कितना परसेंट हो गया, एक परसेंट ज़्यादा हो गया ना, चेक करते हैं एडिशनल इंटरेस्ट कितना देना पड़ा, कितने का, पंद्रह मिलियन, पंद्रह मिलियन का एक percent into six by twelve, seventy five thousand. तो देखो ध्यान से, सेवेंटी फाइव थाउजेंड हमें देना पड़ेगा, पर कैप एक्सरसाइज करेंगे तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड मिल भी जाएगा हमें कैप एक्सरसाइज करने से, और प्रीमियम पैड हो रहा है, प्रीमियम पैड हो रहा है, तो सेवेंटी फाइव ये अलग है, ये एडिशनल मुझे इतना जा रहा है, पर मैं ये कैप वाली बात यहाँ किया, प्रेजेंटेशन इस तरह से किया, नहीं तो कुछ है नहीं है सर जी, प्रीमियम दे, जो दे रहा है वही है, बात खत्म। प्रेजेंटेशन ऐसे है, उसने कहा कि हमको ये एडिशनल देना पड़ रहा है, ठीक है। अब यहाँ जो जिससे मैंने कैप खरीदा था उसके साथ क्या लेन देन हुआ, सेवेंटी फाइव थाउजेंड आया, पर इतना हमारा प्रीमियम गया तो नेट इतना मिला मुझे, किससे, जिससे मैंने कैप खरीदा था। फिर यहाँ एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ, एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ कहाँ से आएगा, इतनी बात समझ में आ गई होगी आपकी। आठ परसेंट, साढ़े नौ परसेंट, मतलब डेढ़ परसेंट, ठीक है सर, इतना चालीस हज़ार आठ सौ इकसठ प्रीमियम काटने के बाद इतना एक लाख पचास हज़ार आया प्रीमियम काट, तो इतना मुझे मिल रहा है। इतना किससे मिल रहा है? जिससे मैंने कैप खरीदा था। पर एडिशनल मुझे कितना देना पड़ा? तीन लाख सड़तीस हज़ार पाँच सौ। पर उसमें से इतना तो मेरा रिकवरी हो जा रहा है ना। मैं अगर कैप नहीं खरीदता तो मुझे इतना ही देना पड़ता, पर कैप खरीदने की वजह से इतना देना पड़ रहा, पर इतना रिकवर भी तो हो रहा है। तो बस वही मैंने बताया, यहाँ बताया interest rate amount three thirty seven five hundred reduce हो गया कितने से? Two one four nine one seven से, यूजिंग कैप ऑप्शन। या सीधी सी बात बोलूं, जो प्रीमियम गया वही मेरा कॉस्ट, बस बात खत्म। Thank you so much. Forex और पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में से पहले कौन सा अपलोड करना है रिवीजन लेक्चर मुझे बताओगे? पहले फॉरेक्स कि पहले पोर्टफोलियो? लेकिन वो भी अभी नहीं होगा, कुछ मुझे समय चाहिए आप लोगों से, थोड़ा सा रिकॉर्डिंग में टाइम लगेगा। तो तब तक के लिए बाय बाय। कमेंट्स में लिखोगे फॉरेक्स या फिर पोर्टफोलियो। Bye, thank you.